हेलो बच्चों, myself Tarachand, team math CLC Sikar. आज हम लोग देखेंगे हमारी Math-Chem का टेस्ट नंबर 21 जो कि रिलेटेड है वेक्टर से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर 1 क्या है। देखिए question number 1, let A will be equal to I cap minus j cap, B will be equal to j cap minus k cap and C will be equal to k cap minus I cap. If D is a unit vector, देखिए D क्या है हमारा एक unit vector such that A dot D will be equal to 0 and B C D का triple dot product will be 0, then D is, तो आपको बताना है कि इसमें से D कौन सा होगा। तो चलिए देखते हैं। तो देखिए आपसे D vector पूछा है और क्योंकि D आपका अननोन है तो सबसे पहले तो अपन वेक्टर D को मान लेते हैं, that is A one I cap plus A two J cap plus A three K cap, ठीक है ना, that will be equal to vector D। ठीक है, अब देखो इसके अंदर अपने को दो चीजें दी गई है, वो दोनों चीजें अप्लाई करते हैं और देखते हैं क्या आ रहा है। ठीक है, पहली चीज क्या है, आपको दो नहीं तीन चीजें दी है एक्चुअली, है ना। आ, बहुत सारे बच्चों को सिर्फ ये दो ही चीजें दिखाई देगी, बट एक ये भी है, देखो D is a unit vector, ठीक है ना। तो तीन चीजें अपने को पता है। तो सबसे पहले पहली लगाते हैं, देखो A dot D will be equal to zero. A कितना है, I cap minus J cap, तो इस वेक्टर का I cap minus J cap के साथ में जब डॉट प्रोडक्ट करेंगे ए डॉट डी, तो ए क्या है, I cap minus J cap, so A one into one minus A two into J cap का कोएफिशिएंट कितना था माइनस वन और के का कोएफिशिएंट कितना था जीरो। सो ये आपको क्या दिया हुआ है बच्चों, जीरो दिया हुआ है। तो अगर ये जीरो दिया गया है that means ये जीरो होगा, और इसका मतलब ये हुआ कि ए वन और ए टू दोनों कैसे हैं बच्चों, बराबर है। क्लियर है। चलिए इसी के साथ देखते हैं अगली कंडीशन। अगली कंडीशन में आपको दे रखा है बी सी डी का, क्या दे रखा है, बी सी और डी का आ, वेक्टर ट्रिपल वेक्टर नहीं है ना, स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट जीरो, ठीक है ना, बॉक्स जीरो दे रखा है। तो उसके लिए क्या करते हैं बच्चों, डिटर्मिनेंट की वैल्यू जीरो। डिटर्मिनेंट सबसे पहले बी के कोएफिशिएंट आएंगे, बी के कोएफिशिएंट है, देखिए यहां से देख लेते हैं, ठीक है ना, बी के कोएफिशिएंट है J cap minus K cap, so that is one and minus one and zero, ठीक है, नहीं, ठीक है ना, ये नहीं होगा। ये क्यों नहीं होगा, क्योंकि आपको जे का कोएफिशिएंट दे रखा है, इसका मतलब आई का कोएफिशिएंट बच्चों कितना है जीरो, ठीक है ना, स्टार्ट कहां से हो रहा है, जे से, तो जे का कोएफिशिएंट कितना है वन और के का कोएफिशिएंट कितना है माइनस वन। साथ में बी के बाद सी आ रहा है, सी का कोएफिशिएंट देखो ध्यान से, आई का कोएफिशिएंट दे रखा है बच्चों माइनस वन, जे नहीं है उसमें जीरो, और के का कोएफिशिएंट है प्लस वन। और डी के देखो अपन ने माने थे यहाँ पर क्या, ए वन ए टू और ए थ्री, तो ए वन A two and A three, ये क्या दे रखा है अपने को, जीरो दे रखा है। चलिए इसको सॉल्व करते हैं। देखो पहली टर्म तो जीरो है, सीधा आते हैं दूसरी पे, तो दूसरी में आएगा देखो माइनस वन, ये और ये चला जाएगा, तो यहां से आएगा minus A three minus A one, फिर अगेन माइनस वन, और यहां से देखो कितना आएगा इसका coefficient, that is minus A two और minus zero, that will be equal to zero. इसको जब करेंगे देखो माइनस माइनस ये भी प्लस, माइनस माइनस वो भी प्लस, तो अपने पास में तीनों टर्म आ जाएगी A one plus A two plus A three will be equal to zero. ठीक है, ये अपन ने दूसरी कंडीशन लगा दी इसके अंदर कि आ, जब बॉक्स जीरो होगा तो क्या कंडीशन आएगी, that is A one plus A two plus A three zero. इसमें ए टू की जगह पर अगर ए वन पुट कर, कर दें यहाँ पे तो ये कितना आ जाएगा देखो two A one plus A three will be equal to zero. So यहां से अपने को कंडीशन मिल जाएगी A three will be equal to minus two A one. ठीक है, इसके अलावा हमें एक कंडीशन और दी हुई थी, जैसे मैंने कहा था कि ऐसी कंडीशंस पर हम जनरली ध्यान नहीं देते हैं, और वो कंडीशन क्या थी कि d हमारा है वो यूनिट वेक्टर है, तो इसमें यूनिट वेक्टर की अगर कंडीशन लगाएंगे तो A one square plus A two square plus A three square का रूट वन दे रखा है, दोनों साइड स्क्वायरिंग कर देंगे तो ये भी कितना आ जाएगा बच्चों, वन आ जाएगा। ठीक है, एक काम करते हैं इसमें ए टू की जगह पर ए वन और ए थ्री की जगह पर minus two A one put करते हैं, तो देखते हैं देखो कितना आएगा, ये आएगा A one square plus A two की जगह पर again A one square plus A three की जगह two A one, so there will be four A one square बराबर one. सो ए वन स्क्वायर बराबर वन बाई सिक्स, ए वन आ गया वन बाई सिक्स, तो यहां से हमें ए वन की वैल्यू मिल जाएगी, that is one by root six plus minus A two की वैल्यू भी यही होगी, और ए थ्री के लिए देखिए यहाँ पर माइनस साइन आ रहा है तो ये आएगा minus plus two divide by root six. तो इन तीनों वैल्यू से देखिए कौन सा ऑप्शन आ रहा है हमारा, ए वन, ए टू और ए थ्री, ये तीनों चीजें आ चुकी है। तो ऐसा ऑप्शन है देखिए हमारा सेकंड ऑप्शन है ना। आ, अच्छा, इसके अंदर आ, जब आप यहाँ पर पुट करके और यहाँ पर जब बात करेंगे आ, ये वैल्यूज की, तो कौन सा ऑप्शन आएगा हमारा, दूसरा option, I cap plus J cap, और यहाँ पर क्योंकि माइनस प्लस आ रहा था तो minus two K cap divide by root six. So पहले क्वेश्चन का सेकंड ऑप्शन सही होगा। क्लियर। चलिए बच्चों आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू क्या है देखिए। सो यहाँ पर हमें दे रखा है A and B are any two perpendicular vectors of equal magnitude. देखिए ए और बी का मैग्नीट्यूड इक्वल है, मान लेते हैं कि इनका जो मैग्नीट्यूड है मॉड ए बराबर मॉड बी बराबर लैम्डा है। ठीक है, then ये अपने को दे रखा है और अपने को मॉड ए मींस अपने को लैम्डा की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो चलिए देखते हैं कैसे करेंगे। एक काम करते हैं, देखो बच्चों यहां से निकालते हैं सबसे पहले three A plus four B का मॉड का स्क्वायर क्या होगा, nine into mod A square, mod A square हो जाएगा हमारे पास lambda square plus sixteen mod B square, mod B square again lambda square plus twenty four A dot B, A dot B कितना है बच्चों, ए और बी देखो परपेंडिकुलर वेक्टर्स है, तो ए डॉट बी कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो ये आ जाएगा हमारे पास ट्वेंटी फाइव लैम्डा स्क्वायर।
बट हमें इसका स्क्वायर नहीं चाहिए, हमें तो सिर्फ three A plus four B चाहिए। So three A plus four B का मॉडुलस कितना आ जाएगा बच्चों, ये आ जाएगा हमारे पास, दोनों साइड स्क्वायर रूट ले लीजिए, फाइव लेमडा। क्लियर है सबको? सिमिलरली हम क्या करेंगे, यहाँ से four A minus three B का होल स्क्वायर निकालेंगे, जैसे ये निकाला है तो उसके लिए पहले अगेन इसका स्क्वायर कैलकुलेट किया। सो ये आएगा sixteen mod A square lambda square plus nine lambda square mod B square lambda square minus twenty four A dot B again zero, so this, this will be equal to twenty five lambda square. ये भी 25 लैम्डा स्क्वायर है तो इसकी वैल्यू भी कितनी आएगी बच्चों, four A minus three B का मोड बराबर फाइव लैम्डा। ये दोनों वैल्यू यहाँ पुट कर देते हैं ना, so five lambda plus five lambda बराबर ट्वेंटी। सो यहाँ से लैम्डा की वैल्यू मिल जाएगी अपने को, lambda will be equal to two. और लैम्डा ही किसके बराबर है, मॉड ए के बराबर, और मॉड ए की वैल्यू ही बच्चों हमसे यहाँ से पूछी गई है, तो यहाँ पर ए मॉड ए कितना आ जाएगा बच्चों हमारा टू आ जाएगा। सो थर्ड ऑप्शन यहाँ पर क्या है, सही आंसर। क्लियर? चलिए इसी के साथ चलते हैं आगे और बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री के बारे में। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है देखो, क्वेश्चन नंबर थ्री में आपको दे रखा है P and Q are the two diagonal of a quadrilateral. ठीक है, ये सारा डेटा दे रखा है अपने को और अपने से पूछा है कि एरिया ऑफ द क्वाड्रिलेटरल। तो देखो बच्चों, जब डायगोनल के करस्पॉन्डिंग आपको क्या पता हो, वेक्टर्स पता हो, तो क्या फॉर्मूला होता है क्वाड्रिलेटरल का? क्वाड्रिलेटरल का फॉर्मूला होता है बच्चों one by two into diagonal vectors का मॉडुलस का cross product, so that is P cross Q का मॉडुलस। ठीक है, अब यहां से देखो इसका जब मॉड कैलकुलेट करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, one by two into mod P into mod Q into cos sine theta. P cross Q क्या होता है, mod P mod Q sine theta, so that is sine theta into N के यूनिट वेक्टर का मॉडुलस जो कितना होता है, वन होता है। क्लियर है? सो यहाँ पर देखो अपने को मॉड पी और मॉड क्यू तो पता है बट थीटा नहीं पता, बट तो थीटा कैसे निकालेंगे, उसके लिए अपने को ये डेटा दे रखा है। देखो तो एक काम कीजिए, इसमें स्क्वायरिंग कीजिए बोथ साइड। सो स्क्वायरिंग करेंगे तो आएगा मॉड पी माइनस क्यू का होल स्क्वायर बराबर पी डॉट क्यू का होल स्क्वायर। ठीक है, ओपन कर दीजिए P minus Q, mod P square, mod P square कितना है one plus mod Q square that is two minus two time P dot Q, P dot Q के अंदर फॉर्मूला लगाइए फिर से mod P one mod Q root two into cos theta. Cos theta अपने को क्या करना है, निकालना है, थीटा कैलकुलेट करना है। साथ में ही अपने पास में दूसरी साइड है mod P mod Q cos theta का होल स्क्वायर, सो ये आ जाएगा हमारे पास one into two into cos square theta. तो यहां से देखिए हमारे पास में कॉस के अंदर एक इक्वेशन आ गई है, इसको सॉल्व करते हैं और देखते हैं क्या आएगी वैल्यू देके। So two cos square theta, इसको इधर ले आइए, plus two root two cos theta और minus three will be equal to zero. ठीक है, इसके फैक्टर्स करते हैं। देखो यहाँ पर, अ, थ्री है, इधर टू है, इसका मतलब ये हुआ कि root two cos theta बहुत साइड आएगा, रूट टू कॉस थीटा इधर भी होगा, अ, रूट टू कॉस थीटा इधर भी होगा। कैसे पता चला? क्योंकि यहाँ पर बीच में प्लस टू लेके आना है, ठीक है, और उधर थ्री है, तो ये कब आएगा, जब एक जगह पे तो थ्री होगा और एक जगह पे क्या होगा, वन। ठीक है, साथ में एक प्लस का एक माइनस का, यहाँ पॉजिटिव चाहिए तो बड़ा वाला प्लस छोटे वाला माइनस। अब चाहो तो आप इसको मल्टीप्लाई करके देख लो। हाँ, इसमें कई बार थोड़ा सा ये जरूर रहता है कि रूट टू रूट टू आएगा या टू वन आएगा, तो वो फिर आप करके देखिए। ठीक है, वैसे रूट टू तभी जनरेट होगा ना, हाँ, क्योंकि यहाँ से तो रूट टू आ नहीं सकता, जब दोनों जगह पे क्या रहेगा आपका रूट टू। अब यहाँ से सोल्व करने से कॉस थीटा की वैल्यू आएगी minus three by root two, जो पॉसिबल नहीं, क्योंकि कॉस थीटा क्या होता है माइनस वन से वन के बीच, तो ये तो आपका जीरो हो नहीं सकता, तो ये जीरो के बराबर होगा। इसको जब जीरो के बराबर करोगे तो आपको मिलेगा cos theta will be equal to one by root two. और cos theta one by root two कब होता है, जब थीटा फोर्टी फाइव डिग्री हो। तो यहाँ पर वैल्यूज पुट कर देते हैं सारी, one by two into mod P one mod Q root two into sine forty five, sine forty five की वैल्यू क्या होती है one by root two. Clear, root two से रूट टू कैंसिल आउट हो जाएगा और हमारे पास में आंसर आ जाएगा हमारा वन बाई टू। ठीक है, और ऐसा ऑप्शन हमें दिया है, कौन सा ऑप्शन है, सेकंड ऑप्शन। क्लियर, चलिए बच्चों आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर के बारे में और देखते हैं इस क्वेश्चन को। इसमें देखो अपने को क्या दे रखा है, given a parallelogram A B C D, if A B बराबर ए, ए डी बराबर सी एंड ए सी बराबर C, then D B dot A B has the value. देखो आपको एक पैरेललोग्राम के अंदर जो साइड्स है उनकी लेंथ दी गई है और दो साइड के करस्पॉन्डिंग वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट पूछा गया है। तो देखिए कैसे करते हैं इस टाइप ऑफ क्वेश्चंस को, आइए देखते हैं। तो यहां पर सबसे पहले हमारे पास में देखो क्या है कि वन मिनट, इस टाइप ऑफ क्वेश्चंस को देखो कैसे करते हैं अपन लोग। तो यहां पर देखो सबसे पहले अपन क्या करते हैं, पैरेललोग्राम बनाते हैं। यहां पर अपने को ए बी, इसको नाम दे देते हैं A B C and D. ठीक है, ए बी के करस्पॉन्डिंग जो साइड लेंथ है वो कितनी है ए, ए डी के करस्पॉन्डिंग साइड लेंथ बी और ए सी के करस्पॉन्डिंग साइड लेंथ दी गई है सी। देखो कैसे करते हैं ऐसे क्वेश्चनों को। मान लेते हैं कि इसका पोजीशन वेक्टर जीरो है, ठीक है, ये साइड लेंथ ए है तो इसका पोजीशन वेक्टर हो जाएगा इसी डायरेक्शन में ए। क्लियर है, इसी डायरेक्शन में इसका पोजीशन वेक्टर हो जाएगा बी, क्योंकि इसको अपने ओरिजिन माना है। इसका क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। ये साइड और ये साइड दोनों पैरेलल होती है तो इसके करस्पॉन्डिंग ये वेक्टर भी ए हो जाएगा। ये उस पॉइंट का पोजीशन वेक्टर है, ये इस साइड के करस्पॉन्डिंग वेक्टर है ना, क्योंकि, अ, ये ए माइनस जीरो कितना हो जाएगा, इस साइड के करस्पॉन्डिंग ए हो जाएगा, तो ये भी ए, ये बी माइनस जीरो तो ये कितना हो जाएगा हमारे पास में, इस साइड में बी आ जाएगा। तो इस तरीके से सारे पोजीशन वेक्टर आ गए। ये जो सी है हमारे पास में इस साइड के करस्पॉन्डिंग पोजीशन वेक्टर है, डायगोनल के करस्पॉन्डिंग। चलिए बात करते हैं किसके बीच में निकालना है अपने को, डी बी। देखो डी को बी से ज्वाइन करना है तो इसको इससे ज्वाइन कर दो, डी बी का मतलब हुआ बच्चों बी माइनस डी, तो बी का पोजीशन वेक्टर क्या लिया था अपन ने, ए माइनस डी, डी का position vector B, so A minus B dot A B, A B के करस्पॉन्डिंग क्या है, A minus zero, A minus zero, that will, ये अपने को कैलकुलेट करना है। क्लियर है, कितना आएगा देखो, यहां से आएगा अपने पास में mod A square minus A dot B, ऐसा आ जाएगा। अब लेकिन ए डॉट बी अपने को नहीं दिया गया है, तो एक काम करते हैं, देखो अपने को ये दिया गया है कि इस साइड के करस्पॉन्डिंग पोजीशन वेक्टर भी पता है, देखो अपने को ये रहा, इसके करस्पॉन्डिंग भी पता है और इसके करस्पॉन्डिंग भी पता है। तो देखो ट्रायंगुलर लॉ से अपन क्या कह सकते हैं, ए प्लस बी बराबर सी। क्या बता सकते हैं कि ए प्लस बी बराबर सी, और ए प्लस बी अगर सी के बराबर है तो इसमें दोनों साइड स्क्वायरिंग कर देते हैं। स्क्वायरिंग करेंगे कितना आएगा, mod A square plus mod B square minus plus two A dot B बराबर मॉड सी स्क्वायर। ठीक है, इसके करस्पॉन्डिंग जो साइड है वो दे रखी है अपने को ए बी सी, ठीक है ना। आ, तो ये जैसे वेक्टर ए वेक्टर है तो इसका मैग्नीट्यूड कितना हो जाएगा ए, तो ये हो जाएगा ए स्क्वायर, ये हो जाएगा B square plus two A dot B अपन पास में कैलकुलेट करना है, और सी के करस्पॉन्डिंग भी अपने को मैग्नीट्यूड पता है that is सी, तो that is C square. यहाँ पुट कर देते हैं मॉड ए स्क्वायर मीन्स इस वेक्टर का magnitude again A square minus A dot B, A dot B की वैल्यू यहां से निकालो, देखो कितनी आ रही है, C square minus A square plus B square divide by, नहीं C square minus A square plus B square divide by two, हाँ ठीक है ना, पूरे के डिवाइड में टू। इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, देखो two A square minus A square, ठीक है ना, आ, बीच में माइनस साइन तो ये हो जाएगा प्लस थ्री ए स्क्वायर, फिर minus minus plus B square हो जाएगा और minus C square divide by two, ठीक है, ये हमारा क्या हो जाएगा आंसर। ठीक है, ये पूछा है अपने से, डॉट प्रोडक्ट पूछा था, वही अपना आंसर हो जाएगा three A square plus B square minus C square by two. कौन सा ऑप्शन है, पहला ऑप्शन। क्लियर। तो इस टाइप से, इस टाइप के क्वेश्चंस जो भी आते हैं आपके पास में A B B C C D, इनमें बहुत बच्चे कंफ्यूज होते हैं, बहुत ही आसानी से आप इस तरीके से वेक्टर लेके क्वेश्चनों को सॉल्व कर सकते हैं। क्लियर है। चलिए इसी के साथ देखते हैं इसी टाइप का एक और question, that is question number five. ठीक है, ये भी देखो कुछ इसी टाइप का है, इसी तरीके से आपको इसको भी सॉल्व करना है। यहाँ पर देखिए ये isosceles triangle ABC, AB क्योंकि बराबर मॉड बीसी बराबर एट है, और वैसे भी देखो आ, क्योंकि आपको सी ए, सी ए साइड इसका भी मैग्नीट्यूड दे रखा है, ठीक, आइसोसेलेस ट्रायंगल बोला गया है, that means जो बची हुई जो दो साइड उनका डिफरेंस तो एट हो ही नहीं सकता फिर तो एक्चुअली ये क्या है, बराबर है यहाँ पर, है ना, ए बी का मॉड बराबर बी सी का मॉड बराबर एट। क्लियर। तो चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को भी उसी तरीके से कैसे करेंगे जैसे अभी हमने पिछला क्वेश्चन किया है। देखिए एक काम करते हैं, एक ट्रायंगल बनाते हैं ए बी सी, देखो सी ए अपने को 8 दे रखा है ना, तो अपने काम करते हैं, इसको ए ले लेते हैं, इसको सी ले लेते हैं, इसको बी ले लेते हैं, ठीक है। ए जो है इसको अपन मान लेते हैं जीरो वेक्टर, क्या मान लेते हैं, जीरो, ठीक है ना। सी को क्या मान लो, सी वेक्टर मान लो, बी को क्या मान लो, बी वेक्टर मान लेते हैं, ठीक है, ऐसा आ जाएगा। हाँ, किसी भी एक वेक्टर का पोजीशन वेक्टर आप जीरो मान सकते हो, जैसे पिछले में भी माना था अपन ने, इसमें भी मान लिया। अब देखो अपने को क्या दे रखा है, इसके अलावा इनकी साइड लेंथ अपने को दे रखी है अगेन, ये 12 है, ये 8 है, ये 8 है, ठीक है। चलो इसका यूज कर लेंगे अपन जब भी यूज करना होगा। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, point E divide A B internally in the ratio one is to three. A B को एक पॉइंट है जो वन इस टू थ्री के अंदर डिवाइड करता है, ठीक है ना, एक अनुपात तीन में विभाजित करता है। तो आपको क्या करना है, then cosine of the angle between CE and CA, तब सीई तथा सीए के मध्य कोण की कोज्या क्या होगी वो अपने को निकालनी है, ठीक है। कौन सा सी, ये पॉइंट ई था, सीई और सीए, ये एंगल अपने को निकालना है थीटा, ठीक है बच्चों। देखो कैसे करेंगे इसमें, सबसे पहले तो क्योंकि ये पोजीशन वेक्टर अपने को पता है बी और सी, तो आप पॉइंट ई का पोजीशन वेक्टर निकालिए और उसके लिए क्या करेंगे, देखो three into zero one into B divide by one plus three, तो ये आएगा आपके पास में बी बाई फोर, ठीक है। ये इस पॉइंट का भी पोजीशन वेक्टर अपने को पता चल गया। अब अपने को चारों पॉइंट के पोजीशन वेक्टर पता है, तो देखो अपन सीई और सीए के बीच का एंगल थीटा माना था अपन ने, तो cos theta will be equal to कितना होगा, सीई डॉट सीए, क्या आएगा देखो, CE dot CA divide by इनका magnitude mod over CE into mod over CA, ये आ जाएगा। सी ए का मॉड तो अपने को पता है, सी ए मीन्स साइड की लेंथ that is 12। बाकी अपने को ना सीई पता है, ना अपने को सीई डॉट सी ए पता है, ना उस सीई का मैग्नीट्यूड पता है। ये सारी चीजें अपने को कैलकुलेट करनी है, ठीक है। तो आइए देखते हैं कि कैसे करेंगे इसको। आप वैसे टू डी ज्योमेट्री से भी कर सकते हो ना, क्योंकि ट्रायंगल का क्वेश्चन है, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री से जीरो जीरो, इसके ट्वेल्व कॉमा जीरो ऐसे पॉइंट्स लेकर के उससे भी इसको सॉल्व कर सकते हो। बट अब फिलहाल वेक्टर्स का क्वेश्चन है तो वेक्टर से देखते हैं कैसे सॉल्व करते हैं, क्लियर। तो चलिए बात करते हैं, देखिए कैसे निकालेंगे अपन। सबसे पहले सी ई डॉट सी ए इसके बारे में बात करते हैं। तो अपने को एक काम करना पड़ेगा, यहाँ पर देखो अपने को पास में क्योंकि ये पोजीशन वेक्टर है सारे, तो अपने एक काम करते हैं, सी ई के करस्पॉन्डिंग जो पोजीशन वेक्टर है वो क्या होगा। सी ई का मतलब हुआ बच्चों E minus C, that is B by four minus C vector, ठीक है, डॉट सी ए, सी ए का मतलब क्या हुआ बच्चों, A minus C, A minus C कितना होगा बच्चों, zero minus C, that is minus C vector, ठीक है ना, डिवाइड बाई बी, सी ई का मैग्नीट्यूड, इसको थोड़ी देर के लिए लैम्डा मान लेते हैं ना, so that is lambda into C A का मैग्नीट्यूड तो अपने को पता है that is 12, सो 12 लैम्डा, ठीक है। अब देखो इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो यहां से आएगा mod C square minus B dot C B dot C divide by four divide by twelve lambda, ऐसा आ जाएगा। अच्छा, लैम्डा क्या है अपने पास में, सीई का मैग्नीट्यूड है ना, वो भी अपने को निकालना है, ठीक है, और साथ में बी डॉट सी भी अपने को निकालना है, दोनों चीजें निकालनी है। तो अपने को फाइनली मतलब अब इसमें क्या क्या अननोन रहेगा अपने पास, लैम्डा और बी डॉट सी। अच्छा, mod C square means again आपके पास में आ, इस नीचे वाले वेक्टर का मैग्नीट्यूड that is 12, तो 12 का स्क्वायर हो जाएगा 144 minus B dot C divide by 4 और डिवाइड बाई 12 लैम्डा। एक काम करते हैं, अब अपन आगे बात कर लेते हैं, इसको मिटा देते हैं। चलो देखते हैं, देखो अब अपने को क्या करना है, ठीक है, आ, अपने को आ, इसके अंदर आगे बात करना है कि कैसे बी डॉट सी निकालना है, ठीक है। तो उसके लिए देखो अपने को जो ट्राइंगल जो था हमारे पास में, जैसे ये सी था और ये बी था, ठीक है, तो अपने को इनकी लेंथ दे रखी है, जैसे 8 दे रखी है ना, सी माइनस बी की लेंथ अपने को दे रखी है, तो एक तो अपनी यहाँ कंडीशन लगाते हैं सी माइनस बी का मॉड बराबर 8, ठीक है। इससे देखो अपने को कंडीशन मिलेगी, सी माइनस बी का मॉड 8 है तो ये कितना हो जाएगा 8 का स्क्वायर, तो ये कितना आएगा देखो mod C square, mod C square means नीचे वाला 144 प्लस मॉड बी स्क्वायर, ये जीरो लिया था अपन ने पॉइंट एट, तो मॉड बी स्क्वायर ये था 8, ये भी 8 था, ये 12 था, तो mod C square 12, mod B square 8, so that is 64 minus 2 into 12 into 8 into B dot C, B dot C बराबर कितना आ जाएगा, बराबर में आ जाएगा 64, ठीक है। तो ये कट जाएगा इससे 64 से, तो यहां से देखो बी डॉट सी की वैल्यू मिल जाएगी अपने को ना, बी डॉट सी बराबर 12 का स्क्वायर था उसको लेके 12 into twelve divide by two into twelve into eight, एक 12 कट जाएगा, एक 2 से कट जाएगा 6 टाइम, तो ये आ जाएगा अपने पास में थ्री बाई फोर, है ना। बी डॉट सी की वैल्यू आ गई थ्री बाई फोर, ठीक है। तो एक वैल्यू तो अपने को मिल गई कि that will be equal to three by four. ऐसे ही बच्चों अपने को क्या करना है, अपने को इसका मैग्नीट्यूड निकालना था, सीई का मैग्नीट्यूड जिसको अपन ने लैम्डा माना था, ठीक है। तो वो कैसे निकालेंगे, तो वो भी देखो इसी तरीके से निकालेंगे। इसका मैग्नीट्यूड निकालने के लिए अपने काम करते हैं, क्योंकि इसका पोजीशन वेक्टर बी बाई फोर था, तो इसी तरीके से अपन कैलकुलेट करेंगे B by four minus C का मॉडुलस का स्क्वायर, यही फॉर्मूला लगाएंगे अपन। ये वैल्यू अपन निकाल चुके हैं तो इसकी जरूरत नहीं है फिलहाल। हाँ, इसको देखो ओपन करेंगे तो क्या आएगा, देखो ये क्या था हमारे पास में लैम्डा, लैम्डा स्क्वायर बराबर mod B square by four that is sixty eight, mod B का स्क्वायर कितना हो जाएगा 68 का स्क्वायर 64 डिवाइड बाई 4 का square 16 plus mod C square 144 Minus two B dot C minus two B dot C, B dot C निकाला था अपन ने three by four by four one by four, तो ये आ गया हमारे पास मॉड बी, इसका स्क्वायर, इसका स्क्वायर और माइनस, सारी चीजें आ चुकी है। तो इसको सॉल्व कर लेते हैं। देखो ये कट जाएगा टू टाइम, तो वहां से आएगा eight, four into two eight, इसको भी काट दो, कितने किससे काटोगे, सिक्सटीन से काट दो, so that is four, one forty eight into eight, one forty eight into eight minus three divide by eight और इसका रूट, तो ये आ गया हमारे पास लैम्डा। ये सारी वैल्यूज यहाँ पर पुट कर देते हैं इस जगह पे, तो देखिए फाइनली हमारे पास में क्या आंसर आ रहा है उसके बारे में बात करते हैं। So 144 minus B dot C कितना है, three by four, so three by sixteen और divide by twelve into lambda, lambda की वैल्यू ये रही है हमारे पास में, इसको कैलकुलेट कर लेते हैं। देखो 148 into eight minus three by four कितना आ रहा है ये। सो एक काम करें, आ, इसके अंदर थ्री दे रखा है और अपने को जो ऑप्शंस दे रखे हैं देखो वो रूट थ्री रूट सेवन के फॉर्मेट में है, ठीक है। तो एक काम करते हैं, इसको कैलकुलेट ही करना पड़ेगा। सो एट इंटू एट कितना हो जाएगा, सिक्सटी फोर, ट्वेल्व बाहर है हमारे पास, उसको रहने दीजिए। Eight into eight sixty four, eight into four thirty two, thirty two plus six that will be thirty eight, eight plus three eleven minus three का रूट और डिवाइड बाई रूट एट, ठीक है। सो रूट एट हमारे पास में कहाँ पे आ जाएगा, ये ऊपर आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से अपन इसको सॉल्व करेंगे और इस कैलकुलेशन को आप कर लीजिए एक बार, कैलकुलेशन करने के बाद में और पीछे भी देख लीजिए एक बार, ये ऑप्शन इसके अंदर आएगा आपके पास में, third option that is three root seven divide by eight. लेकिन प्रोसेस आपका बिल्कुल यही रहेगा, ठीक है ना। आपको बी डॉट सी निकालना है, ठीक है, और उसके बाद में आपको लैम्डा निकालना है, ठीक है ना। लैम्डा इसका स्क्वायर आएगा, मॉड बी बाई फोर का whole square plus mod C square minus two B dot C जो अपन थ्री बाई फोर निकाला है और इंटू वन बाई फोर जो है हमारे पास में ये इसके साथ में आया हुआ है। क्लियर है। चलिए इसी के साथ चलते हैं आगे और बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर। क्वेश्चन नंबर सिक्स में देखो क्या करना है अपने को, आ, दो वेक्टर दे रखे हैं ए और C are given vectors, then the vector B satisfying this equation and A dot B will be three. देखो आपको ए क्रॉस बी बराबर सी दे रखा है और सी वेक्टर पता है, बी अननोन है, ठीक है। तो मान लेते हैं देखो बच्चों वेक्टर बी को वही X I cap plus Y J cap plus Z K cap, ये मान लिया अपन ने कौन सा वेक्टर, वेक्टर बी जो अपने को निकालना है ना, बी सेटिस्फाइंग, बी कौन सी इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहा है, that means B अपने को निकालना है, ठीक है। सो देखो देखो कितना आएगा, तो एक काम करते हैं ए क्रॉस बी बराबर सी दे रखा है तो ए क्रॉस बी निकालते हैं ना, आई जे के। ए क्रॉस बी में पहले ए को लिखना होता है वन वन वन, फिर एक्स वाई जेड, ऐसा आ जाएगा। ये कैलकुलेट कर लेते हैं वो कितना आएगा, Z minus Y I cap ना, z minus y, फिर कितना आएगा z minus x minus sign के साथ में, सो प्लस में आ जाएगा x minus z j के, फिर आएगा हमारे पास में y minus x k के, y minus x के कैप। अच्छा, ये जो वेक्टर है ये दे रखा है अपने को किसके बराबर, ये वेक्टर दे रखा है अपने को वेक्टर c के बराबर, तो वेक्टर c के बराबर दे रखा है, जो कितना है हमारे पास में, जो है j cap minus k cap. इसका क्या मतलब हुआ बच्चों, इसका मतलब ये हुआ कि z और y, ठीक है ना, i का कोएफिशिएंट तो क्या होगा जीरो, तो i का कोएफिशिएंट जीरो होगा, मींस z और y दोनों क्या होंगे बच्चों, बराबर होंगे। और z और y बराबर है तो x और z के अंदर आपको रिलेशंस दिए गए हैं, वो क्या है देखो, x minus Z बराबर कितना है हमारे पास में वन, और सिमिलरली y minus x बराबर कितना दे रखा है अपने को, y minus x बराबर, अ, j minus k cap, so that is minus one. इसके अलावा एक कंडीशन और भी दे रखी है, a डॉट बी बराबर जीरो है ना, x plus y plus z बराबर three, x plus y plus z बराबर थ्री, ठीक है ना, ये चीज भी अपने को पता है। तो देखो अपन क्या करते हैं, y की जगह पर तो z पुट कर सकते हैं या z की जगह पर y, ठीक है, और यहां से एक काम करते हैं x को भी निकाल लेते हैं y के टर्म में। तो यहां पर देखो x कितना आ जाएगा लास्ट वाले इक्वेशन से, x बराबर आ जाएगा y plus one plus y, और z भी है हमारे पास में y के बराबर, so that will be equal to three, so three y बराबर टू, सो y बराबर टू बाई थ्री। Y और z दोनों बराबर है और x की जगह पर क्या करना है अपने को, x बराबर y plus one, जैसे जैसे अभी किया था, two by three plus one that is five by three, तो x तो फाइव बाई थ्री और y और z दोनों टू बाई थ्री, ठीक है। ऐसा कौन सा ऑप्शन है देखो, x तो फाइव बाई थ्री और y और z दोनों two by three, second option आपका जो होगा वो हो जाएगा यहाँ पर सही आंसर। क्लियर है सभी को? चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर। तो चलिए बच्चों आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर। देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन के अंदर, इसके अंदर एक काम करते हैं, देखो सबसे पहले हम लोग यहां से इसकी वैल्यू निकाल लेते हैं, u cross u cross w plus three v, ठीक है। ये अपने को क्या करना है, ये अपने को क्रॉस प्रोडक्ट निकालना है और उसके बाद में थ्री we के साथ में उसको ऐड करके, और ये दे रखा है अपने को शून्य, देन अपने को कॉस स्क्वायर थीटा की वैल्यू यहाँ से निकालनी है। तो अपने काम करते हैं, देखो सबसे पहले इसको कैलकुलेट कर लेते हैं ना, इसको इसके साथ में डॉट किया, so that is u dot w into u vector minus u dot u that is mod u square into w vector बराबर माइनस थ्री वी वेक्टर, ऐसा आ जाएगा। अब देखो अपने को क्या करना है, इसके अंदर अपने को u and w के बीच का एंगल निकालना है, जो अपने को थीटा दे भी रखा है। तो थोड़ी देर के लिए अपने काम करते हैं, इसको थीटा, इसको लैम्डा मान लेते हैं ना, u dot w को, है ना। तो ये क्या आ जाएगा देखो, lambda u vector minus mod u square, mod u square will be three minus three w square sorry, uh, three W vector बराबर माइनस थ्री वी वेक्टर। अब देखो इसके अंदर अपने को, आ, थीटा निकालना है, लेकिन यहाँ पर यू डब्ल्यू और वी में एक रिलेशन फिर आ रहा है और इस साइड में यू और डब्ल्यू है, तो अपन क्या करते हैं देखो इसका स्क्वायर करते हैं बहुत साइड, इधर भी और इधर भी, दोनों साइड इसका स्क्वायर कर देते हैं। तो इधर देखो क्या आएगा, lambda square into mod u square, mod u square वही थ्री जो पहले था हमारे पास, plus nine into mod W square, mod W square कितना हो जाएगा that is फोर, और minus three into two six lambda, minus six lambda U dot W, U dot W को अपन ने क्या माना था लैम्डा, ठीक है, सो ये भी कितना हो जाएगा lambda square will be equal to nine into mod v square that is one. कितना आ जाएगा देखो three minus six, so there will be minus three lambda square, और साथ में आ जाएगा बच्चों नाइन इंटू फोर थर्टी सिक्स, इसको उधर ले गए तो कितना आ जाएगा ट्वेंटी सेवन, वो भी कैसा माइनस का, सो लैम्डा स्क्वायर बराबर नाइन, सो लैम्डा बराबर थ्री एंड माइनस थ्री, ठीक है। बट लैम्डा अपन ने किसको माना था यू डॉट डब्ल्यू को, तो यू डॉट डब्ल्यू जब कैलकुलेट करेंगे अब आप, आप यहां से तो कितना आएगा देखो that, uh, there will be equal to, uh, U square. अच्छा लैम्डा स्क्वायर नाइन आया ना, तो एक काम कर लेते हैं इसमें सीधा ही वैल्यू पुट कर देते हैं लैम्डा स्क्वायर, ताकि प्लस माइनस का कंफ्यूजन भी ना रहेगा। So u mod u square, mod u square will be three into mod W square one into cos square theta, sorry इसकी वैल्यू कितनी थी four, will be equal to nine, so cos square theta will be equal to कितना आ जाएगा there will be equal to three by four, ठीक है। तो सीधा हमारे पास में आ गया cos square theta three by four, plus minus का कंफ्यूजन नहीं रहा क्योंकि अपने लैम्डा स्क्वायर के अंदर ही आंसर पुट कर दिया है। क्लियर है? तो ऐसा कौन सा ऑप्शन है हमारा थर्ड ऑप्शन, सो सेवंथ का सही आंसर होगा तीसरा ऑप्शन। क्लियर है सभी को? चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट। क्वेश्चन नंबर एट के अंदर देखो सबसे पहले तो इसका एक फॉर्मूला होता है हमारे पास में, वो फॉर्मूला लगाना है आपको A cross B cross B cross C और सी क्रॉस ए का बॉक्स क्या होता है ए बी सी का होल स्क्वायर। जिसको नहीं पता है वो उसको कैलकुलेट करना पड़ेगा, उसमें वो क्या करेगा बॉक्स वाला फॉर्मूला लगाएगा, उसको कैलकुलेट करेगा तो उसके बाद में ही आएगा, बट इसको याद रखिए ताकि सीधा आप एग्जाम में क्वेश्चनों को सॉल्व कर सके। तो यहां से अपने को ए बी सी का बॉक्स मिल जाएगा, ए बी सी का box there will be equal to कितना हो जाएगा सिक्स, वो भी प्लस माइनस का। अब देखो इसको आप में साइक्लिक ऑर्डर में कुछ भी लिख सकते हो, ए क्रॉस बी, ठीक है ना, बी, बी क्रॉस सी, तो ठीक है मैं एक काम कर रहा हूं, मैं इसको लिख रहा हूं A cross B dot C, ठीक है, बॉक्स होता है A cross B dot C, है ना, यहां पर लगा दो ना, A cross B dot C, ठीक है।
अब देखो आपको बोला गया कि ए बी सी एक दूसरे के साथ बराबर कोण बनाते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले देखो अपन इसके अंदर फॉर्मूला लगाएंगे, है ना, mod A, A cross B के लिए, और फिर ए क्रॉस बी और सी के बीच का एंगल होगा, ठीक है। तो ए बी और सी ये इन सब के साथ में सेम एंगल बन रहा है, तो यहां वाला एंगल अपन निकालते हैं सबसे पहले, वो कितना आ जाएगा हमारे पास, that is mod A mod B sine theta into N cap dot C. अब देखो एन कैप डॉट सी में लगाएंगे तो क्या आएगा, मॉड एन कैप जो कितना होगा one into mod C into, अब एन कैप और सी के बीच का एंगल थीटा नहीं होगा, वो क्या होगा, वो कुछ अलग होगा, उसको फाई मान लेते हैं ना, साइन, लेकिन ए और सी के बीच में एंगल जो आता है डॉट के अंदर क्या आ जाएगा, cos phi, that will be equal to कितना हो जाएगा, प्लस माइनस सिक्स, ठीक है। अपने को थीटा निकालना है ना। अब देखो mod A mod B mod C सब दे रखा है वन टू थ्री, सबको वैल्यू पुट कर दी वन टू थ्री सिक्स, सिक्स से सिक्स कट जाएगा, तो आपको मिलेगा sine theta into cos phi will be equal to one, वो भी प्लस माइनस वन, ठीक है। तो ऐसा कब होगा, ठीक है, ऐसा कब होगा, जब थीटा तो आपके पास में कितना हो जाए नाइंटी और फाई कितना हो जाए जीरो, सिर्फ एक ही पॉसिबिलिटी है। क्यों? क्योंकि ये वन से ज्यादा हो नहीं सकता, इसलिए ये वन से आ, कम आपके पास में फिर मीन्स प्रोडक्ट वन कब आ सकता है, या तो एक दोनों की वैल्यू वन हो जाए, या एक आपके पास वन से कम हो एक वन से ज्यादा, बट इन दोनों में से कोई सी भी वैल्यू वन से ज्यादा नहीं हो सकती, इसलिए सिर्फ और सिर्फ ये वन तभी पॉसिबल है जब ये वन हो जाए और ये भी क्या हो जाए वन। तो यहां से मिलेगा आपको थीटा नाइंटी और फाई जीरो, लेकिन आपसे थीटा पूछा गया है, ठीक है, तो थीटा आपके पास में क्या होगा नाइंटी डिग्री, और ऐसा कौन सा ऑप्शन है बच्चों, पहला ऑप्शन। सो एट का जो सही आंसर होगा हमारे सामने यहाँ पर वो कौन सा ऑप्शन होगा बच्चों, हमारा फर्स्ट ऑप्शन। क्लियर है सभी को? चलिए इसी के साथ चलते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर, देखते हैं इस क्वेश्चन में क्या है। नाइन के अंदर आपको दे रखा है ए बी एंड सी तीन वेक्टर्स है, ए अच्छा इसके बाद में ये वेक्टर, ये वेक्टर और सी वेक्टर कॉप्लेनर है। तो एक काम करते हैं बच्चों, पहले तो सी निकाल लेते हैं। सी क्या है, alpha into A, that is alpha I K plus alpha J cap plus beta B, beta कितना है बच्चों आपके पास में, beta into B, B vector कितना है J cap, so beta J cap plus beta K cap, यह है बच्चों आपका सी वेक्टर। अब तीन वेक्टर कॉप्लेनर है तो उनकी कंडीशन लगा दो। तीन वेक्टर जब कॉप्लेनर होते हैं तो उनका डिटरमिनेंट क्या होता है बच्चों, जीरो। उनके कोएफिशिएंट से जो डिटरमिनेंट बनेगा वो zero. So one minus two one, साथ में है बच्चों थ्री टू माइनस वन, और साथ में इसमें आई का कोएफिशिएंट अल्फा, जे का कोएफिशिएंट अल्फा प्लस बीटा और के का कोएफिशिएंट आ गए बच्चों बीटा। ये क्या दे रखा है आपको, जीरो दे रखा है। इसको सॉल्व करते हैं, देखते हैं क्या आंसर आ रहा है। क्या आएगा देखो, one into two beta plus alpha plus beta plus two अगली टर्म क्या आएगी देखो, three beta plus alpha, three beta plus alpha plus one, last term क्या आएगी बच्चों, three alpha plus three beta, three alpha plus three beta, और साथ में आएगा बच्चों minus two alpha, minus two alpha. तो फाइनली कितना आ गया देखो, ये जीरो है, तो पहले अल्फा की टर्म काउंट कर लेते हैं। देखो अल्फा कहां कहां पर है, एक अल्फा, इसके बाद में दो अल्फा, तीन अल्फा, तीन और तीन छह, और छह माइनस दो चार, सो फोर अल्फा। साथ में क्या आ रहा है बीटा का कोएफिशिएंट देखो, टू बीटा प्लस बीटा कितना आ जाएगा, three beta plus six beta, three plus six कितना हो जाएगा बच्चों, six plus three nine, nine beta, nine beta plus three there will be twelve beta will be equal to zero. ये कितना देर का है जीरो, तो आपको अल्फा बाई बीटा निकालना है, इसको बीटा से डिवाइड कीजिए, साथ में फोर से भी डिवाइड कर दीजिए। So alpha by beta plus three will be equal to zero, so alpha by beta will be equal to minus three. ठीक है, यही होगा आपका सही आंसर। कौन सा ऑप्शन है बच्चों, फोर्थ ऑप्शन। सो नाइन्थ का सही आंसर होगा हमारा चौथा ऑप्शन। क्लियर है सभी को? चलिए इसी के साथ चलते हैं आगे, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की ओर। देखते हैं क्या है इस क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर टेन बिल्कुल वैसा ही है जैसा थोड़ी देर पहले हमने किया था, A cross A cross C plus B will be equal to zero. ठीक है, इस टाइप का एक रिलेशन दिया गया है और आपको कहा गया है ए तथा सी के मध्य का न्यून कोण क्या होगा। चलिए बात करते हैं। देखो पहले इसके साथ में डॉट करेंगे, so A dot C into vector A minus A dot A vector into vector C plus B will be equal to zero. अब देखो ए बी सी तीन सदिश जिसके परिमाण वन, वन तथा टू है। ठीक है, तो सबसे पहले तो ए डॉट सी यहाँ पर आया हमारे पास, जिसका अपने को निकालना था। तो अगेन देखो इसको लेमडा मान लेते हैं, लेमडा ए, ठीक है ना, इसको क्या माना lambda, minus A dot A mod A square that is one, so minus C vector that will be equal to minus B vector. ठीक है ना, बी का मैग्नीट्यूड भी वन है। फिर से देखो क्योंकि ए और सी के बीच का एंगल जैसा अभी अभी हमने पीछे क्वेश्चन में किया था, बिल्कुल आपको इसका स्क्वायर निकालना है, वापस इसका स्क्वायर निकालेंगे तो यहाँ से फिर से ए डॉट सी आएगा, उसकी वैल्यू फिर पुट करेंगे तो देखते हैं देखो कितना आएगा, lambda square A square, lambda square mod A square one plus mod C square that is four, है ना, मॉड सी की इसका square four minus two lambda A dot C, A dot C कितना है lambda, so that is lambda square will be equal to mod B square that is one.
तो यहां से अपने को लैम्डा स्क्वायर मिल जाएगा, lambda square will be equal to, ठीक है, ये उधर चला जाएगा प्लस और ये इधर आ जाएगा थ्री, सो लैम्डा स्क्वायर बराबर थ्री। इस बार देखो आपने को, क्योंकि लैम्डा किसको माना था, ए डॉट सी को, so mod A mod C फिर लगाते हैं देखो वन इंटू टू, ठीक है, into cos theta, so that is cos theta का whole square will be equal to three. तो आपको न्यून कोण पूछा गया है तो यहाँ पर थीटा क्या लेंगे, पॉजिटिव, रूट जब लेंगे क्या लेंगे, पॉजिटिव, सो कॉस थीटा बराबर plus minus root three by two आएगा, लेकिन आपको यहाँ से पॉजिटिव साइन लेना है, और ऐसा कब होगा बच्चों, थर्टी डिग्री पर। बिल्कुल आपका दसवें का जो आंसर सही होगा वो होगा आपका पहला ऑप्शन। क्लियर है सभी को? चलिए इसी के साथ चलते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन की ओर। क्या है देखो क्वेश्चन नंबर इलेवन हमारा, ए एंड बी दो पॉइंट्स के कोऑर्डिनेट्स आपको दिए गए हैं, तब निम्न में से ओ ए तथा ओ ए के कौन अर्धक पर स्थित है, जहां ओ मूल बिंदु, निम्न में से कौन सा बिंदु इसके कोण अर्धक पर स्थित है। देखो बच्चों कैसे निकालते हैं, जब भी इस टाइप का कोई भी क्वेश्चन आता है हमारे पास, ठीक है, तो उसको करने का एक ही तरीका होता है हमारे पास, और वो होता है क्या, ठीक है, ओ ए तथा ओ बी पूछा गया है, ठीक है, तो इसको और इसको, ठीक है ना, स, आ, क्या करेंगे, इसके सम या डिफरेंस के फॉर्मेट में लिखेंगे, है ना, आ, तो वो जो वेक्टर आएगा हमारे पास में वो क्या करेगा, उसके कोण अर्धक पर स्थित होगा। तो दोनों देखते हैं, पहले डिफरेंस देखते हैं फिर सम देखते हैं, या पहले सम या डिफरेंस कुछ भी कर सकते हो, देखते हैं कौन सा ऑप्शन दिया गया है। तो पहला वेक्टर है बच्चों आपके पास कितना, माइनस का four i cap plus three k cap divide by five. अच्छा हाँ, इनका क्या लेंगे, इनके करस्पॉन्डिंग यूनिट वेक्टर्स, ठीक है, लैम्डा टाइम this minus, पहले माइनस वाला ले लेते हैं, fourteen i cap plus two j cap minus five k cap divide by, नीचे कितना आएगा वन नाइनटी सिक्स, फोर्टीन का स्क्वायर होगा बच्चों one ninety six, four plus twenty five कितना हो जाएगा टू ट्वेंटी फाइव, तो ये आ जाएगा बच्चों हमारे पास कितना फिफ्टीन, ठीक है। इसको कैलकुलेट करते हैं, देखो कितना आएगा, माइनस सॉरी यहां से जब आप लोगे एलसीएम कितना आएगा थ्री, बिल्कुल minus twelve i cap minus fourteen i cap. So पहले एक बार इसको लिख लेते हैं, minus twelve i cap plus nine k cap minus fourteen i cap minus two j cap plus five k cap divide by lambda के साथ में फिफ्टीन आ जाएगा, that is lambda by fifteen. So minus two i cap minus two i cap minus two j cap और साथ में कितना आएगा बच्चों, आ, यहां पर आएगा हमारे पास में nine plus five there will be mine plus का फोर्टीन, यहाँ पर कितना है देखो माइनस फोर जीरो और यहाँ पर है हमारे पास में थ्री नाइन। तो एक आएगा हमारे पास में देखो यहाँ से minus two i cap minus two j cap और plus fourteen k cap divide by into lambda by fifteen. तो माइनस टू टू फोर्टीन या इसमें से कुछ भी कॉमन ले तो ऐसा ऑप्शन तो देखो अपने को नहीं दिया गया है, मींस सब्ट्रैक्शन वाला ऑप्शन नहीं दिया गया है। अब एक काम करते हैं, इसको ऐड करके देखते हैं एडिशन वाला ऑप्शन दिया है क्या। तो यहाँ पर प्लस साइन आ जाएगा एडिशन के केस में, फिर यहाँ प्लस, यहाँ प्लस और यहाँ पर कितना आ जाएगा हमारे पास माइनस साइन। तो इस केस में देखो हमारे पास में क्या ऑप्शन आएगा, minus twelve plus fourteen, so that is plus two i cap, तो टू, और साथ में इसके साथ में आएगा हमारे पास में two j cap, so that is again two, और साथ में आएगा nine minus five, there will be four k cap into lambda by fifteen. इसमें से टू कॉमन ले लीजिए, so two lambda by fifteen common आ जाएगा, तो पीछे आएगा वन वन एंड टू, ठीक है। तो ऐसा ऑप्शन अपने को दिया गया है, that is fourth option. Clear है सभी को? तो इस तरीके से आपको इसको सॉल्व करना था। क्लियर है? चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की ओर। क्या है देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व के अंदर देखो अपने को क्या करना होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व के अंदर यदि एक समांतर षटफलक की तीन संगामी कोरे, the altitude of a parallelepiped whose three uh, edges are the vector this, this and this, with A and B are the sides of the base of the parallelepiped. देखो ऑल्टीट्यूड आपसे पूछा है पैरेललोपाइप समांतर षटफलक की तीन uh, कोरे जिसके सदिश ये ये तथा ये है, एवं ए बी समांतर षटफलक के आधार की कोरे हैं, तब इस समांतर षटफलक की ऊंचाई क्या होगी वो अपने को निकालनी। तो एक काम करते हैं देखो बच्चों, इसमें सीधा फॉर्मूला लगता है, आप सबको पता होगा, ठीक है ना। ए बी सी का बॉक्स, ठीक है, ये क्या होता है हमारे पास में, ये होता है इसका वॉल्यूम, और इसको इसके एरिया से डिवाइड कर दीजिए, और एरिया में कौन सी दो साइड्स लेनी होती है, तो बेस की जो दो साइड्स होती है, तो आपको ए एंड बी दे रखा है, सो ए क्रॉस बी का मॉडुलस, ठीक है। तो ये आपको क्या करना है बच्चों, कैलकुलेट। इसको आप बड़े ही आसानी के साथ कैलकुलेट कर सकते हैं। कैसे करेंगे देखो, ए बी सी के लिए क्या करेंगे, ए बी सी के लिए अपन बॉक्स निकालेंगे, किसका, इन तीन से जो बॉक्स बनेगा, क्या बनेगा देखो, one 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 two four minus one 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 and three, ये बॉक्स बन जाएगा। इसको कैलकुलेट करते देखो कितना आएगा, twelve plus one thirteen i cap, four into three there will be twelve plus one thirteen i cap. फिर जे का coefficient six plus one seven, so there will be minus seven j cap, plus k का coefficient two minus four, there will be minus two k cap, ठीक है। ये तो क्या है हमारे पास में, आ, अच्छा वन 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 है आपके पास में, तो चाहो तो सीधा भी निकाल सकते हो, ठीक है ना, क्योंकि ये जो अपन ने कैलकुलेट किया है ट्वेल्व प्लस वन थर्टीन, साथ में आएगा हमारे पास में six minus one, six plus one seven, so there will be minus seven, and two minus four there will be minus two, so nine separate कर देंगे तो कितना आ जाएगा, फोर आ जाएगा, ठीक है। तो ये तो कितना आ जाएगा हमारे पास, फोर। अब बात करते हैं इसके ए क्रॉस बी के बारे में। तो ए क्रॉस बी के लिए आप चाहो तो एक फॉर्मूला यूज कर सकते हो, चाहो तो ए क्रॉस बी निकाल करके और फिर कर सकते हो। फॉर्मूला क्या होगा, फॉर्मूला होगा A cross B will be equal to कितना आएगा, mod A square mod B square minus A dot B का होल स्क्वायर। और जिसको नहीं पता है वो ऐसे भी कर सकते हैं आई जे के, ठीक है ना। ए और बी के कोएफिशिएंट्स वन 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 और कहां पर है आपके पास में टू फोर माइनस वन। अच्छा, आप ऐसा भी कर सकते थे, फिर ए क्रॉस बी निकाल लेते, उसका सी के साथ डॉट प्रोडक्ट कर देते, तो ये फिर आपको ये काम बच जाता है यहाँ पे। क्लियर है? तो ये कितना आएगा देखो, minus one minus four there will be minus five I cap, J का coefficient minus one minus two minus three J cap, और के का कोएफिशिएंट आएगा four minus two, so there will be minus two plus two K cap. इसका मैग्नीट्यूड निकालना है, twenty five plus nine plus four, so there will be root thirty eight, so four divide by root thirty eight. इसको रेशनलाइज कर लीजिए, so four into root thirty eight divide by thirty eight, two से divide, so two and nineteen, so two into root thirty eight by nineteen, third option. Clear है? हाँ, इसमें आप ये काम बचा सकते थे चाहो तो, क्योंकि ये अगर आपने निकाला है तो अब इसका सीधा सी के साथ में डॉट प्रोडक्ट कर लीजिए, minus five minus three plus six, ठीक है, ये आ जाएगा आपके पास में क्या, आ, इसका वॉल्यूम आ जाएगा। क्लियर है? तो इस तरीके से इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन। क्लियर? चलिए आगे देखते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व हो चुका है, थर्टीन के बारे में क्या है देखो, थर्टीन क्वेश्चन। थर्टीन के अंदर आपको D dot A cross B cross C cross D, देखो बहुत सारे क्रॉस प्रोडक्ट है ना, घबराना नहीं है बच्चों, ठीक है ना, एक एक को करके देखो समेटते हैं। सबसे पहले इसको कैलकुलेट कीजिए ना, पहले जाएंगे बच्चों दूर फिर जाएंगे पास। सो बी डॉट सी के साथ में C vector minus B dot C के साथ में D vector, B dot C के साथ में डी वेक्टर। अब क्या करना है बच्चों इसका, अब करना है बच्चों इसका ए के साथ में क्रॉस प्रोडक्ट। चलिए करते हैं। तो इसके बाद में डी के साथ में डॉट भी करना है, ठीक है ना, डी के साथ में डॉट। देखो देखो ये तो अब एक नंबर है ना, अब का, आपके पास में कौन काम करेगा, अब आपके पास में काम होगा बच्चों इनका, है ना, डी ए सी, इसमें जो वेक्टर बचे हैं वो स्केलर नंबर है ये तो डी ए सी, ठीक है ना, आगे वाले में क्या आएगा डी ए डी, ठीक है, तो डी ए डी तो क्या हो जाएगा जीरो। अगर आप इसको लिखेंगे देखो बी डॉट डी इसके साथ में क्या आएगा, डी ए और सी का बॉक्स, ये तो बनेगा D dot A cross C, ठीक है। फिर यहां पर आएगा देखो माइनस बी डॉट सी, और यहां पर कौन सा बॉक्स बनेगा, यहां पर बॉक्स बनेगा बच्चों D A D, D A D means dead, ये डेड हो गया है बच्चों, क्यों? क्योंकि इसके दो वेक्टर्स क्या आ गए, समान आ गए हैं, ठीक है ना, कट जाएगा जीरो। अब ये निकालना है आपको, इसके लिए फिर अब बच्चों अपने काम करते हैं, पहले डी ए सी, क्योंकि सारे वेक्टर्स अपने को दिए गए हैं तो ये बॉक्स निकालना होगा, फिर ए डॉट डी के साथ में उसको क्या करना है, मल्टीप्लाई। तो पहले A dot B dot D निकाल लेते हैं ना, बी कहाँ है बच्चों, ये रहा, और डी कहां पर है, ये है रहा। देखो आई का कोएफिशिएंट तो है नहीं, जे का कोएफिशिएंट मल्टीप्लाई होगा माइनस सिक्स और के का coefficient minus one into plus one minus one, तो ये तो आ गया माइनस सेवन। ये निकाल लेते हैं अपन देखो अलग से, ठीक है ना, इसका बॉक्स निकाल लेते हैं डी ए सी। डी कितना है देखो, डी है हमारे सामने zero two one, zero two one, ये रहा। इसके बाद में लेना है बच्चों अपने को ए, ए, ए कहाँ गया, five minus one one, five minus one and one. फिर चलना है बच्चों अपने को सी की तरफ, सी कितना है देखो minus three one one, minus three one and one, कितना आ रहा है देखो, बहुत ही आसानी के साथ निकल आएगा क्योंकि एक टर्म जीरो हो चुकी है। देखिए कितना आएगा, पहली टर्म तो जीरो, दूसरी माइनस टू, माइनस टू के साथ में कितना आएगा five plus three that is two, तो माइनस फोर। फिर आएगा five plus five minus three, five minus three कितना होता है बच्चों, फाइव माइनस थ्री भी होता है टू, तो यहां पर आएगा टू और यहां पर कितना आ गया हमारे पास, यहां पर आ गया माइनस फोर, ठीक है। तो यहां से कितना आ रहा है हमारे पास, एक बार इस कैलकुलेशन को देख लेते हैं दोबारा। इसमें है हमारे पास में D A C, D A C cyclic order में डी कितना है देखो, डी है zero two one, zero two one, ठीक है। ए कितना है फाइव माइनस वन वन और सी कितना है माइनस थ्री वन और वन, ठीक है। इसमें पहली टर्म तो जीरो हो गई, दूसरी माइनस टू, माइनस टू के साथ में आएगा फाइव प्लस थ्री, ओ यहाँ पर आएगा five plus three, five plus three कितना होता है एट, फिर आएगा five minus three that is two, तो minus sixteen plus two that is minus fourteen, है ना। माइनस फोर्टीन यहाँ पुट कीजिए इसके साथ में माइनस फोर्टीन, तो माइनस माइनस तो प्लस हो जाएगा, फोर्टीन इंटू सेवन कितना होता है बच्चों नाइनटी एट। बिल्कुल आपका जो पहला ऑप्शन है वही होगा सही आंसर। क्लियर। चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। क्या है question number fourteen? A B C का मोड सबका टू है, A dot B, B dot C, C dot A सब अगेन टू है, then this will be equal to. देखो बच्चों आप सबको एक फॉर्मूला पता होगा, ए बी सी का बॉक्स बराबर क्या होता है, A dot A, A dot A कितना है बच्चों, mod A square two that is four. बाकी ए डॉट बी, ए इसमें क्या आते हैं, A dot A, B dot B, C dot C, ये तो आते हैं डायगनली, और एक दूसरे के साथ में जब डॉट प्रोडक्ट लेते हैं वो आते हैं बाकी सब जगह पे, तो बाकी सब सेम ही दे रखा है टू, तो सब जगह पे टू लिख दो।
ये, ये इसका स्क्वायर होता है ना, इसका स्क्वायर जब निकालते हैं तो ये आता है। क्लियर है? चलिए निकाल लेते हैं कितना आएगा। ये आएगा बच्चों हमारे पास four, sixteen minus four that is twelve, twelve into four कुछ आएगा। चलिए देखते हैं कितना आएगा। माइनस टू कितना आएगा, eight minus four, eight minus four that is four, फिर प्लस टू, प्लस टू के साथ में कितना आएगा, four minus eight, plus two, four minus eight, तो sixteen minus four twelve, twelve into four forty eight, यहां से आएगा बच्चों minus eight minus four minus four plus four into two minus eight, यहां से माइनस एट, सिक्सटीन थर्टी टू। तो ए बी सी कितना आ जाएगा बच्चों, ए बी सी आ जाएगा बच्चों root thirty two, root thirty two into cos forty five will be one by root two, this is four root two by root two, so this will be four. ठीक है, सही आंसर कौन सा हो गया, चौथा ऑप्शन। सो फोर्टीन का सही आंसर होगा बच्चों हमारा फोर्थ ऑप्शन। क्लियर है सभी को? चलिए इसी के साथ चलते हैं आगे, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। फिफ्टीन में क्या करना है, देखो एक फंक्शनल इक्वेशन है जिसको सॉल्व करना है। क्या है functional equation? X cross B बराबर C cross B and X is perpendicular to the A, X A के परपेंडिकुलर है। देखो देखो बच्चों कितना आ रहा है, देखो X cross B, X cross B will be equal to C cross B. ठीक है, इसमें आपको क्या करना है, इसमें आपको करना है यहां पर x निकालना है। अच्छा ऑप्शंस को ध्यान से देखो बच्चों, B cross C cross A है ना, और C cross B आ रहा है, तो एक काम करते हैं इसका A के साथ में क्या कर लें, क्रॉस प्रोडक्ट कर लेते हैं, A के साथ में दोनों साइड क्रॉस प्रोडक्ट। ठीक है, C cross B उधर दे रखा है, ये निकाल लेते हैं, देखते हैं कितना आएगा। सो, एक काम करते हैं बच्चों, इसको कैलकुलेट करते हैं। देखो पहले दूर के साथ में A dot X into vector B into vector B minus, अब पास में A dot B, A dot B पास में कौन है, ए के पास में B into x vector बराबर सी क्रॉस बी और क्रॉस ए वेक्टर। अब देखो आपको x और a perpendicular दिया गया है, तो ये पहली टर्म तो क्या हो गई, जीरो हो गई बच्चों। तो यहां से क्या आ गया आपके पास में, x vector will be equal to कितना आएगा, अच्छा माइनस साइन बचेगा, तो उसको माइनस साइन को चेंज करने के लिए क्या करते हैं, b को पहले लिख लेते हैं, c को बाद में, तो b cross c हो जाएगा वो इंटू क्रॉस ए वेक्टर और डिवाइड बाई कितना आ जाएगा बच्चों, a dot b।
ठीक है ना, बी क्रॉस सी एक्सचेंज हो जाएगा, बी पहले सी बाद में, क्यों? क्योंकि इधर माइनस साइन बचेगा, माइनस से माइनस कट जाएगा, फिर cross A divide by A dot B, ऐसा ऑप्शन है बच्चों। देखो बच्चों ए डॉट बी एक ही ऑप्शन में है नीचे, ठीक है, तो वैसा एक ऑप्शन है, उसको चेक कर लीजिए, बिल्कुल सही है बच्चों, B cross C cross A divide by A dot B, ठीक है। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर 15। चलिए बच्चों बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 16 के बारे में। क्या है देखो, angle between A and B, और ये रिलेशन हमें दे रखा है, तो देखिए बड़ा ही आसान सा क्वेश्चन, ए प्लस बी को इधर रखेंगे, सी को उधर लेके जाएँगे, क्या करेंगे आप, squaring on both side, so mod A square plus mod B square plus 2 time A dot B will be equal to mod C square, mod C square. सबकी वैल्यू पता है अपने को, देखो मॉड ए स्क्वायर कितना है 9, mod B square 25, 2 time mod A 3, mod B 5 into cos theta बराबर 49, यही आएगा। इसको उधर ले जाते हैं सारे डेटा को, 25 प्लस 9 34, कितना आ जाएगा उधर, cos theta will be equal to 49 minus 34 15 divide by 15 into 2 30, 1 by 2। और कॉस थीटा 1 बाई 2 कब होता है बच्चों, जब थीटा कितना हो हमारे पास, थीटा होता है हमारे पास में पाई बाई थ्री, ठीक है। हाँ, कॉस थीटा 1 बाई 2 सिर्फ पाई बाई थ्री पर ही होगा, ये जितने भी ऑप्शन है, तो फोर्थ ऑप्शन सही होगा हमारा सिक्सटीन क्वेश्चन। क्लियर। चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 17 क्या है देखो, A B C are the vectors of length 3 4 and 5, means तीनों का आगे ना आपको मैग्नीट्यूड दे रखा है। A B perpendicular to B plus C, B perpendicular to C plus A and C perpendicular to A plus B. Then mod of this, देखिए माना तीन सदिश है ए बी सी जिनकी लंबाइयां 3 4 और 5 है, ए बी प्लस सी के, बी सी प्लस ए के तथा सी ए प्लस बी के लंबवत है, तो इसका मैग्नीट्यूड क्या होगा। तो एक काम करते हैं बच्चों, इसका मैग्नीट्यूड निकाल लेते हैं, देखो कितना आएगा, इसका मैग्नीट्यूड आएगा बच्चों mod A square that is 9, mod B square 16, mod C square 25 plus 2 time A dot B. अच्छा आ, आपको A plus B plus C का मैग्नीट्यूड निकालना है, तो बिल्कुल यहां पर आएगा A dot B plus B dot C plus C dot A, ठीक है, ये अपने को अभी पता नहीं है, ठीक है। चलिए मैग्नीट्यूड तो दे रखा था, लंबा आ, ये निकाल लेते हैं। क्या दे रखा है, A is the perpendicular to B plus C. देखिए यदि ए बी प्लस सी के लंबवत है तो देखो बच्चों सिंपल सी बात है, A dot B plus C zero होगा, तो कितना आएगा, A dot B plus A dot C will be zero. बिल्कुल बिल्कुल सही बात है। ऐसे ही दूसरा वाला भी जीरो आएगा, दूसरा क्या है, बी सी प्लस ए के, सो यहां से आएगा बच्चों B dot C plus B dot A will be equal to zero.
ऐसे तीसरा भी जीरो होगा बच्चों, तीसरा है C dot A plus C dot B will be equal to zero, C dot A plus C dot B will be equal to zero. अगर अपन इन तीनों इक्वेशन को ऐड कर दें तो देखो क्या आएगा, two time A dot B plus B dot C plus C dot A. तो ये वैल्यू हमारे पास में क्या आ गई बच्चों, जीरो आ गई। तो अगर ये जीरो है तो mod A plus B plus C will be equal to क्या होगा, इन तीनों वेक्टर्स के मॉड्स का सम होगा बच्चों root over nine plus sixteen plus twenty five that is fifty. Root fifty कितना होता है बच्चों, twenty five into two that is five root two. तो सेवनटीन का जो सही आंसर है बच्चों कौन सा ऑप्शन है हमारा, पहला ऑप्शन। क्लियर है सभी को? चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 18 की ओर। क्या है क्वेश्चन नंबर 18, चलिए देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 में आपको कहा गया है कि A B C are the three unit vector such that A plus B plus C is also unit vector if angle between A and B, B and C and A and C are theta 1, theta 2 and theta 3। देखिए ए बी सी तीनों यूनिट वेक्टर है और A plus B plus C भी यूनिट वेक्टर है, तो ये हमने इसीलिए दिया है ताकि आप बच्चों इसमें अभी अभी जो आपने फॉर्मूला लगाया था वो एक बार फिर से लगाए। देखो क्या आएगा, मॉड ए स्क्वायर, ये वन दे रखा है, mod A square one, mod B square one, mod C square one plus two time A और बी के बीच का एंगल थीटा वन, बी और सी का थीटा टू, सी और ए का थीटा थ्री। तो क्या आएगा, पहले ए डॉट बी में लगाते हैं, देखो mod A mod B cos theta one, तो दोनों का मॉड तो वन है, सो कॉस थीटा वन प्लस ऐसे ही कॉस थीटा टू और ऐसे ही आ जाएगा बच्चों कॉस थीटा थ्री। ये वन दे रखा है, एक वन कट जाएगा, तो यहां से इसकी वैल्यू पूछिए, इसकी वैल्यू आ जाएगी अपने पास cos theta one plus cos theta two plus cos theta three will be equal to minus two divide by two, कितना आएगा माइनस वन। माइनस वन है ऑप्शन, बिल्कुल है बच्चों दूसरा ऑप्शन जो कि हमारा सही आंसर होगा। क्लियर? चलिए इसी के साथ चलते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 19। क्या है 19, आइए देखते हैं। 19 में देखा बच्चों ए क्रॉस सी बराबर बी बी बी। अच्छा निकालना क्या है बच्चों, then the vector C, C निकालना है। तो एक काम करते हैं, ए और बी दे रखा है, इधर बी है, ठीक है, तो इसका देखो ए के साथ में क्रॉस प्रोडक्ट करते हैं, ठीक है ना, A cross A cross C बराबर ए क्रॉस बी वेक्टर। अच्छा हमने ए के साथ ही क्यों किया, सी के साथ क्यों नहीं किया, क्योंकि सी अपने को पता ही नहीं, अगर सी के साथ करते तो उधर वाली चीज कैसे निकालते हैं ना, ऐसे के साथ करो जो आपको पता होगा। देखिए कितना आएगा, A dot C, A dot C हमें पता है टू, बिल्कुल है बच्चों, into A vector minus A dot A, A dot A means mod A square, इसका मॉड कितना है रूट थ्री, उसका square three, into vector C will be equal to A cross B, A cross B.
अब देखो बच्चों अपन सारी चीजें, अ, पता है, ए पता है, ए और बी पता है, तो यहाँ से सी निकाल सकते हैं आसानी के साथ, बट उसके लिए हमें ए क्रॉस बी चाहिए होगा, तो पहले वो निकाल लेते हैं ना। I cap J cap K cap, A के कोएफिशिएंट्स बताइए बच्चों, वन वन वन, ठीक है ना, तीनों वन है। जे के कॉपी, बी के कोएफिशिएंट वन माइनस टू और वन, ठीक है, कीजिए क्रॉस प्रोडक्ट कितना आएगा, one plus two three I cap, three I cap. J का कोएफिशिएंट आएगा बच्चों, ये वन है यहाँ पर, so one minus one that is zero, that is zero J cap. और के का कोएफिशिएंट आएगा बच्चों minus two minus one that is minus three K cap. A cross B अपने को पता चल चुका है, थ्री सी को उधर ले जाते हैं, इसको इधर लाते हैं। देखो A into two that is two I cap, two J cap, two K cap, minus A cross B three zero minus three, three zero minus three और डिवाइड बाई थ्री बराबर वेक्टर सी। कितना आएगा, ये आएगा two A minus A cross B divide by three will be equal to C vector. कितना आएगा, two minus three that will be equal to minus one I cap, minus one I cap. Two minus zero that is plus two J cap, plus two J cap. Two minus minus plus three so that is plus five K cap divide by three. ऐसा ऑप्शन है बच्चों, बिल्कुल है बच्चों, ये रहा देखो minus I plus two J plus five K cap divide by three. सिर्फ आपका सेकंड ऑप्शन यहां पर है जो सही होगा। क्लियर है सभी को? चलिए इसी के साथ चलते हैं, बात करते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। ट्वेंटियथ क्वेश्चन में देखो क्या करना है आपको, आपको इस बॉक्स को निकालना होता है, ठीक है। तो इसमें आपके पास में क्या होगा, इसको आप आज जैसे डिटर्मिनेंट में सोल्व करते हैं वैसे एक एक करके सारे बॉ-, आ, इनको अपन हटाएंगे यहाँ से। तो एक काम करते हैं अपन किससे स्टार्ट करें, पहले से स्टार्ट कर देते हैं। देखो ए के साथ में जब बॉक्स लोगे तो पहला तो ए रहेगा और बाकी दोनों को डिटो एज it is रखना है, A minus B, A minus B minus C, ये ए के साथ में आ गया। अब बच्चों आपको टू बी के साथ में लेना है, तो जब कोई नंबर अगर आ जाए तो उस नंबर को आप बाहर निकाल लीजिए बच्चों। टू को बाहर निकालेंगे तो प्लस टू बाहर आ जाएगा, फिर बचेगा बच्चों हमारे पास में यहां पर से क्या बचेगा, यहां से बी, और यहां पर है बच्चों फिर से ए माइनस बी, और अगली टर्म के अंदर है बच्चों हमारे पास A minus B minus C. अभी हमने क्या कर रहे हैं, पहली वाली रो को क्या कर रहे हैं, इसको तीन पार्ट में डिवाइड कर रहे हैं ना। डिटर्मिनेंट में जैसे होता है एक बार में एक को ही लेते हैं, बाकी डेटा एज इट इज रहता है, बाकी दोनों कॉलम को एज इट इज रखेंगे। ऐसे ही बात करते हैं बच्चों तीसरी टर्म, तीसरी में माइनस सी है तो माइनस साइन को कॉमन ले लेते हैं, सी वेक्टर इसके साथ में है बच्चों हमारे पास में ए माइनस बी वेक्टर और साथ में है बच्चों A minus B minus C vector.
ये बच्चों अपन ने क्या कर दिया, ये अपने पहले कॉलम को स्प्लिट कर दिया तीन भागों में। क्लियर है? अब चलते हैं देखो बच्चों दूसरे पे, और इस पे बड़े ध्यान से जाना है, क्यों? क्योंकि जैसे ही दो सेम होंगे वो जीरो हो जाएगा। तो देखो सबसे पहले ए, यहां से भी ए, देखो पहली जगह पर ए, दूसरे में भी ए, दो सेम हो गया तो पहला पार्ट तो क्या आ गया बच्चों जीरो, प्लस दूसरे में ए माइनस बी, तो ये जीरो नहीं होगा ना, A minus B, minus sign को कॉमन बाद में ले लेंगे अपन, A minus B minus C, ये बन गया। ये पहला बॉक्स अपन ने कंप्लीट सिंप्लीफाई कर लिया है। आते हैं दूसरे पे, देखो plus two time B A, ठीक है ना, क्योंकि यहां पर बी है उधर ए है, सो बी ए, यहां पर आएगा A minus B minus C, और फिर आएगा बच्चों बी के साथ में माइनस बी। अब देखो माइनस साइन से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, वेक्टर सेम हो गए तो अगला पार्ट क्या आ जाएगा बच्चों फिर से जीरो। दूसरा बॉक्स भी अपना कंप्लीटली सिंप्लीफाई हो चुका है। अब आते हैं तीसरे पे। तीसरे में क्या है देखो माइनस साइन के साथ में C A, A minus B minus C minus C, और अब आएगा बच्चों माइनस बी के साथ, तो माइनस सी, माइनस साइन तो था ही यहां पर बाहर, सी के साथ में माइनस बी, सी के साथ में minus B, A minus B minus C, ये आ गए हैं बच्चों अपन सेकंड पॉइंट पर। क्लियर है? एक बार अगले पेज पे चल लेते हैं ताकि अपन आगे बढ़ पाए अच्छे से। चलिए फिर चलते हैं बच्चों, अब वापस अपन ने पहले को सिंप्लीफाई कर लिया दो भागों में, एक जीरो और एक ये, ये जीरो और वो, और इसमें कोई पार्ट जीरो नहीं हुआ तो दोनों पार्ट को एज it is रख दिया। अब चलते हैं तीसरे पार्ट पे, इसको करते हैं। देखो सबसे पहले ए बी ए, देखो ए बी के बाद क्या आ रहा है, वापस ए आ रहा है, तो पहला पार्ट क्या हो गया जीरो, ठीक है। फिर देखो A B B, minus sign को मैं देखिए A minus B minus B, दो बार बी आ गया zero, A minus B minus C ये जीरो नहीं होगा। आ, इसमें देखो एक बार साइन को अंदर ही रख लो, A minus B minus C, ये पार्ट अपना बच जाएगा ना, A minus B minus C ये जीरो नहीं होगा। चलते हैं आगे, देखो बी ए ए, ए के साथ में ए क्या हो गया जीरो, तो पहला पार्ट क्या आ गया फिर से जीरो। फिर देखो बी ए के साथ में बी, सेकंड पार्ट भी क्या आ गया बच्चों जीरो। बी ए के साथ में ए आ गया था, फिर बी ए के साथ में माइनस बी आ गया तो ये भी जीरो। अब बी ए के साथ में आएगा माइनस सी, तो ये जीरो नहीं होगा, सो टू टाइम बी ए और माइनस सी ऐसा आ जाएगा, बी ए और माइनस सी। अब आगे चलते हैं, देखो फिर तीसरे पार्ट में चलते हैं, देखो सी ए ए कितना हो गया बच्चों जीरो।
सी ए ए के साथ में ए आ रहा है जीरो, सी ए के साथ में बी ये जीरो नहीं होगा, तो क्या है माइनस साइन के साथ में एक काम करते हैं, देखो सी ए माइनस बी था, उस माइनस साइन को बाहर कॉमन लेते हैं, पॉजिटिव हो जाएगा, सी ए और बी साइक्लिक ऑर्डर में है तो ए बी सी के बराबर होगा। फिर आगे बच्चों सी ए सी, फिर से सारे जीरो हो जाएंगे, सी ए सी सब जीरो हो। फिर आगे चलते हैं बच्चों लास्ट पार्ट पे, सी बी ए ये रहेगा हमारे पास माइनस साइन के साथ में C minus B A, minus sign इसमें से भी कॉमन ले लीजिए, तो ये हो जाएगा सी बी और ए, ये बॉक्स बन जाएगा। फिर सी बी के साथ में बी जीरो, फिर सी बी के साथ में सी जीरो, आगे वाले दोनों टर्म क्या आ गई बच्चों, जीरो प्लस जीरो। अब एक काम कर लो, जब जब जहां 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 पर भी माइनस साइन है उसको कॉमन ले लो और साइक्लिक ऑर्डर को क्या कर लो, साइक्लिक ऑर्डर को सिंप्लीफाई कर लो। देखो कितना आएगा, माइनस माइनस दो बार कॉमन आएगा तो बाहर प्लस ही होगा, तो पहले तो ए बी सी इसका बॉक्स, फिर यहां से कितना आएगा देखो टू बी ए सी, तो एक काम करते हैं इसको ए क्रॉस बी, उसमें से माइनस साइन बाहर लेंगे तो बाहर आएगा माइनस टू, और यहां से कितना आ रहा है हमारे पास में ए और बी, ठीक है ना, आ, उस आ, अच्छा वहां से आपने सी को कॉमन लिया है तो यहां पर आएगा बी ए और सी, ठीक है, माइनस साइन को बाहर ले लिया है। फिर देखो इसमें क्या साइक्लिक ऑर्डर में है सी ए बी, ठीक है ना, इसको आप वापस लिख सकते हो ए बी सी। इसमें देखो बच्चों साइक्लिक ऑर्डर नहीं है ना, इसमें अगर आप सी बी ए को करोगे बी ए सी होगा, फिर ए सी बी होगा, साइक्लिक ऑर्डर नहीं है तो यहां से माइनस साइन आपको कॉमन लेना पड़ेगा, तो फिर ये हो जाएगा आपके पास में क्या, ये हो जाएगा आपके पास में बी सी ए हो जाएगा, फिर वो साइक्लिक ऑर्डर में आ जाएगा, उसको आप लिख सकते हो ए बी सी, ऐसा आएगा तो इससे ये एक टर्म तो कट जाएगी। अब देखो ये भी साइक्लिक ऑर्डर में नहीं है बी ए सी, इसमें ए और बी को वापस इंटरचेंज करना पड़ेगा तो ये भी प्लस हो जाएगा, सो प्लस टू और plus one three time A B C, ये आपका फाइनली आंसर रहेगा। इस तरीके से आप एक एक बॉक्स को करके सिंप्लीफाई कर सकते हैं, ठीक है। ऐसा कौन सा ऑप्शन है बच्चों, थर्ड ऑप्शन, सो ट्वेंटी का सही आंसर होगा तीसरा ऑप्शन। क्लियर। चलिए बच्चों आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन के बारे में। देखिए क्या है, the volume of a tetrahedron form by the edges A B C is three. देखिए टेट्राहेड्रन का वॉल्यूम का फॉर्मूला हम सबको पता है, क्या होता है, A B C divide by six, और ये कितना दे रखा है अपने को, थ्री दे रखा है, कितना आ जाएगा, ए बी सी का बॉक्स मिल जाएगा अपने को यहां से एटीन। अब अपने से पूछा क्या है इसके अंदर, अगर इसके बारे में बात करें तो अपने को पूछा है A plus B, B plus C और सी प्लस ए, इससे बनने वाले पैरेललोपाइप का वॉल्यूम, ठीक है। तो पैरेललोपाइप क्या होता है बच्चों, पैरेललोपाइप का वॉल्यूम होता है A plus B plus B plus C plus C plus A.
अच्छा, ये अभी अभी जो हमने पीछे पढ़ा था उसी के करस्पॉन्डिंग आप इसको सॉल्व कर सकते हो चाहो तो, और आप सबको याद भी होगा इसका फॉर्मूला कितना होता है, two time A plus B plus C, two A B C, two A B C का बॉक्स, ठीक है। जैसे ए क्रॉस बी वाला याद रखते हैं वैसे ये फॉर्मूला भी याद रखना है, उसमें पावर में टू आता है, इसमें मल्टीप्लाई में टू आता है। इसकी वैल्यू अपने को एटीन दे रखी है, सो एटीन इंटू टू कितना हो जाएगा थर्टी सिक्स, और यही है हमारा आंसर थर्ड ऑप्शन। सो ट्वेंटी वन का सही आंसर होगा तीसरा ऑप्शन। क्लियर है सबको? चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू के बारे में। ट्वेंटी टू में क्या है बच्चों, A vector of magnitude five root five coplanar with vector this and this and perpendicular to the vector this। देखिए क्या होता है, हम सबको पता है, दो वेक्टर्स के प्लेन में और तीसरे वेक्टर के परपेंडिकुलर का मतलब होता है बच्चों A cross B cross C vector, ठीक है ना। ये दोनों तो प्लेन वाले और ये हो गया बच्चों आपका परपेंडिकुलर वाला वेक्टर, ठीक है। इसको पहले फॉर्मूला लगा देते हैं फिर वैल्यूज पुट कर देंगे। देखो पहले दूर के साथ में dot product A dot C into vector B minus B dot C into vector A, B dot C into vector A कितना आएगा देखो, ए का सी के साथ में डॉट प्रोडक्ट, देखो ये ए बी सी लिए अपन ने, ये ए है, ये बी है, ये सी है। ए का सी के साथ में डॉट प्रोडक्ट आएगा बच्चों two plus two, two plus two four into vector B minus B का सी के साथ में जे और के की टर्म है बच्चों ना, वन प्लस फोर ये फाइव आएगा बच्चों, फाइव ए वेक्टर कितना आ जाएगा फोर बी माइनस फाइव ए, ठीक है, four B minus five A, four into B, B कितना है बच्चों जे प्लस टू के, सो एट जे के और प्लस टू के के, सो फोर इंटू टू, एक सेकेंड, फोर के साथ में मल्टीप्लाई करना है आपको किसको, बी वेक्टर को, बी है बच्चों आपका J plus two, so four into J, so that is four J cap और plus two into four there will be eight K cap minus five into A vector, five into I cap, five into I cap और साथ में आएगा five into two minus ten J cap, कितना आएगा देखो चेक करो, minus five I cap minus six J cap और प्लस एट के के, ठीक है। आपको क्या कहा गया है कि ऐसा वेक्टर निकालो जिसका मैग्नीट्यूड फाइव रूट फाइव है, ठीक है। तो इसका मैग्नीट्यूड कैलकुलेट करो, देखो आप इसका मैग्नीट्यूड फाइव रूट फाइव ही आने वाला है, ठीक है। तो ऐसा कौन सा ऑप्शन है आपके पास, इसमें से माइनस साइन कॉमन ले लीजिए। अच्छा मैग्नीट्यूड के लिए कहा है तो इसको आप प्लस माइनस के साथ में मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं। So five I K plus six J K minus eight K K, fourth option होगा बच्चों हमारा सही क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू के अंदर। क्लियर है सबको? चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री के बारे में।
ट्वेंटी थर्ड क्या है देखो, ट्वेंटी थर्ड में आपसे बोला गया कि ये जो वैल्यू है, ठीक है ना, ये जो है ये किससे ज्यादा नहीं हो सकता, डज not exceed, किससे ज्यादा किससे बड़ा नहीं हो सकता। एबीसी यूनिट वेक्टर है। सो चलिए बात करते हैं, देखिए एबीसी यूनिट वेक्टर है तो यहाँ पर देखो हमारे को जो दे रखा है ए माइनस बी का मॉड का square plus B plus C का मॉड का square plus C plus A का मॉड का। अच्छा बच्चों यहाँ पर प्लस नहीं, ये माइनस साइन है ना, यहाँ पर भी माइनस होगा, यहाँ पर भी माइनस साइन होगा, ठीक है, आपको पेपर में करवा दिया था, ठीक है, यहाँ पर दोनों जगह पे माइनस साइन है। अब देखो आप इसको ओपन कीजिए, तो इसको ओपन करेंगे देखो कितना आएगा, mod A square plus mod B square, तो दोनों वन वन है, so two minus two time A dot B. ऐसे ही mod B square plus mod C square that is two minus two B dot C. ऐसे ही mod C square plus mod A square, so that is two minus two, और यहां पर आएगा हमारे पास में, आ, two time C dot A, ठीक है, two plus two plus two कितना हो जाएगा बच्चों, सिक्स, तो six minus two A dot B, B dot C और सी डॉट ए, ये किससे बड़ा नहीं हो सकता, ठीक है, इसके बारे में आपको बताना है। तो इससे तो देखो कोई आइडिया नहीं लग रहा है, तो एक काम करते हैं अपन, क्या काम करते हैं अपन, बात करते हैं कि a plus B plus C का मॉड का जो स्क्वायर होता है वो हमेशा क्या होता है, पॉजिटिव होगा, क्योंकि मॉड हमेशा पॉजिटिव होता है तो उसका स्क्वायर करोगे तो वो भी हमेशा पॉजिटिव होगा। इससे देखो अपने को इनइक्वलिटी मिलेगी, उसके अंदर अपन क्या करेंगे, फिर इससे, इसको लैम्डा मान करके और इस एक्सप्रेशन की वैल्यू निकाल लेंगे कि क्या होगा। देखो यहां से इसको ओपन करेंगे तो mod A square plus mod B square plus mod C square three plus two time sigma A dot B, ठीक है ना, इसको सिग्मा ए डॉट बी लिख देते हैं, that will be greater than और इक्वल टू जीरो। और यहां से अपन ये वाला एक्सप्रेशन बना लेते हैं, देखो और यहां से अपने को आइडिया लग जाएगा। सो, एक काम करते हैं, थ्री को इधर minus two A dot B को इधर ले आते हैं ना, so minus two sigma A dot B, ठीक है, that will be less than और इक्वल टू कितना हो जाएगा, प्लस थ्री, ठीक है ना, इसको इधर लेके आएंगे, ठीक है, तो ये माइनस टू ही रहेगा लेकिन वो प्लस थ्री हो जाएगा। अब एक काम कर देते हैं, इसमें सिक्स ऐड कर देते हैं दोनों साइड, ठीक है ना, इधर भी सिक्स ऐड कर दिया, इधर भी सिक्स ऐड कर दिया, so that will be less than और equal to nine. That means ये नाइन से हमेशा छोटा रहेगा, नाइन या नाइन से हमेशा छोटा रहेगा। तो सही आंसर कौन सा हो जाएगा, डज not exceed, ये कभी नाइन से बड़ा नहीं हो सकता है, ठीक है। तो आपका जो सेकंड ऑप्शन है वो सही होगा। और ये आपको देखो पेपर में करवा दिया था, यहाँ पर दोनों जगह पे एक्चुअली क्या है आपका माइनस साइन रहे। क्लियर है।
चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर 24 के अंदर। क्वेश्चन नंबर 24 क्या है देखो हमारा, इसके बारे में देखते हैं। इसमें आपको दे रखा है I cap A cross I cap plus J cap cross, cross A cross J cap plus K cap cross A cross K cap बराबर lambda A vector, then lambda is equal to. देखो बच्चों ए यहाँ पर कोई भी एनी वेक्टर का आ गया है तो मान लेते हैं कि ये जो वेक्टर है ये क्या है हमारे पास, A one I cap plus A two J cap plus A three K cap, ये वेक्टर मान लेते हैं अपन, ठीक है। और अगर ये वेक्टर है तो यहां से अपने को तीनों चीजें निकालते हैं, अपने एक काम करते हैं पहली वाली चीज निकालते हैं, उससे अपने को आइडिया लग जाएगा कि आगे क्या होने वाला है, ठीक है। तो वही काम करना है, तो पहले दूर वाले के साथ में इसको कैलकुलेट कर रहा हूं मैं, I dot I into A vector minus A dot I cap, A dot I cap into I cap. I dot I कितना होता है वन, तो ये तो हो जाएगा A vector minus A dot I cap. देखो इसका अगर आई के साथ में डॉट प्रोडक्ट करोगे तो सिर्फ क्या बचेगा बच्चों, ए वन आई कैप। अब आप समझ गए होंगे बच्चों दूसरे वाले में क्या आएगा, तीसरे वाले में क्या आएगा। इसमें क्या आएगा दूसरे के अंदर अगर बात करें तो इसमें आ जाएगा बच्चों A vector minus A two J cap, ठीक है, क्योंकि इसमें आई आया था आई के साथ में तो उसमें जे जे आएगा। ऐसे तीसरे वाले में के आ जाएगा बच्चों, K A vector minus A three K cap. अच्छा यहाँ पर ए वन आया था तो ए टू क्यों आ रहा है, क्योंकि इसमें जब डॉट प्रोडक्ट आई के साथ किया था तो इसमें जे के साथ करेंगे तो ए टू आएगा और इसमें के के साथ में करेंगे तो ए थ्री आएगा। अपने को क्या करना है, इन तीनों को ऐड करना है तो इन तीनों को ऐड कर दो तो ये आ जाएगा three A vector minus sign common A one I cap plus A two J cap plus A three K cap, तो ये भी क्या है बच्चों ए वेक्टर। तो यहां से आ जाएगा हमारे पास ये टू ए वेक्टर जो दे रखा है आपको लेमडा ए वेक्टर, तो लेमडा कितना आ जाएगा बच्चों दो। ठीक है, बड़ा आसान क्वेश्चन था, सेकंड ऑप्शन आपका सही हो। क्लियर। चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 25 की ओर, देखते हैं क्या है। 25 में आपसे बोला गया कि एमएनपी सब यूनिट वेक्टर है, सब आपके सामने क्या गया है, इकाई सदिश दिए गए हैं, ठीक है। एम और एन के बीच का जो एंगल है वही एंगल है बच्चों P and M cross N के बीच का, तो एन पी एम के बॉक्स का मॉड क्या होगा, आइए देखते हैं। देखो बच्चों हमें एम क्रॉस एन दिया है ना, तो अपने काम करते हैं, अपन यही निकालते हैं N vector dot M cross N vector, ठीक है ना। इसको आप बॉक्स के रूप में लिख सकते हो, एम एन, एम एन और पी बोला है ना, तो इधर पी लेते हैं ना, P dot M cross N, ठीक है। देखो इसका बॉक्स के बारे में बात करें, ठीक है ना, आ, ये पी साइक्लिक ऑर्डर है तो बिल्कुल ये एम एन एन पी यही है।
ठीक है, एन पी एम। अच्छा, इसमें अगर किसी को कंफ्यूजन हो कि, अ, अ, पी एम एन दे रखा है एन पी एम, तो साइक्लिक ऑर्डर आप, अ, एम को पहले ले आओ तो एम एन पी हो जाएगा, ठीक है, एन को बाद में ले जाओ पी एम एन हो जाएगा। इस तरीके साइक्लिक ऑर्डर में हमेशा ये सेम रहते हैं ना। अब देखो आपको क्या करना है, इसका बॉक्स निकालना है, ठीक है। तो इसका बॉक्स निकालने के लिए अपन क्या करते हैं बच्चों, इसमें लगाते हैं, देखो क्या आएगा, mod P into mod M cross N into cos theta into cos theta. अच्छा, थीटा इसके बीच में दे रखा है आपको, देखो एम क्रॉस एन और पी के बीच का एंगल दे रखा है कितना, pi by six, so that is cos pi by six. Mod P one है, आपको बोला गया कि ये क्या है, unit vector, so that is one. इसको फिर कैलकुलेट करते हैं, मॉड एम मॉड एन ये भी है one one into sine theta, sine pi by six होता है बच्चों one by two into N cap, और एन कैप का मॉडलस, ठीक है ना, क्योंकि इसके साथ में इसका मॉड भी लगा गया है, तो एन कैप का मॉड कितना होता है one into cos pi by six होता है रूट थ्री बाई टू। तो फाइनली आप सारी चीजें कैलकुलेट जब करोगे तो आपका जो सही आंसर आएगा वो आएगा रूट थ्री बाई फोर। और ऐसा कौन सा आंसर है बच्चों, पहला ऑप्शन। तो 25 का सही आंसर होगा आपका पहला ऑप्शन। क्लियर है सबको? चलिए इसी के साथ चलते हैं आगे की ओर और बात करते हैं अपन इंटीजर टाइप क्वेश्चंस के बारे में। क्या है देखो हमारा पहला इंटीजर टाइप क्वेश्चन। पहले में आपको बोला गया number of vectors of unit length perpendicular to the both. ऐसे कौन कितने वेक्टर्स होंगे जो इन दोनों के साथ में परपेंडिकुलर है और उनकी लेंथ यूनिट है। तो वही बात बच्चों, एक वेक्टर मान लेते हैं कि x i cap plus y j cap plus z k cap, और इन तीनों पे कंडीशन लगा देते हैं जो अपने को क्वेश्चन में दी गई है। सबसे पहले था ये यूनिट लेंथ का है, so x square plus y square plus z square कितना आएगा बच्चों, वन आएगा। दूसरी बात, ए के साथ में डॉट प्रोडक्ट जीरो है तो यहां से मिलेगा बच्चों x plus Y बराबर जीरो मीन्स y बराबर माइनस एक्स। ऐसे ही बच्चों b के साथ में डॉट प्रोडक्ट जीरो है तो यहां से मिलेगा y plus z बराबर जीरो, तो यहां से क्या मिल जाएगा आपको, अच्छा एक काम करें x बराबर निकाल लेते हैं, तो वहां से x बराबर कितना आ जाएगा माइनस वाई, यहां से z बराबर कितना आ जाएगा बच्चों माइनस वाई, तो x भी माइनस वाई z भी माइनस वाई, सभी को पुट करेंगे तो three y square one, so y बराबर plus minus one by root three. तो y की दो वैल्यूज आ रही है तो उसके करस्पॉन्डिंग x की भी दो वैल्यूज आएगी और z की भी दो वैल्यूज आएगी, ठीक है। लेकिन एक y के साथ में एक x आएगा और एक z आएगा, ठीक है। तो y की एक वैल्यू के लिए एक वेक्टर बनेगा और y की दूसरी वैल्यू के लिए आपका दूसरा वेक्टर बनेगा। तो ऐसे दो सदिश होंगे जो इस कंडीशन को सेटिस्फाई करेंगे आपकी। क्लियर? बहुत ही आसान सा क्वेश्चन था। आगे चलते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू के बारे में।
देखिए, if three points with position vector 1 A B R A two B A B three are collinear in space. देखिए जब भी तीन वेक्टर कोलिनियर होते हैं तो अपन क्या करते हैं बच्चों, तीन वेक्टर कोलिनियर होते हैं तो क्या होता है, उनके कोएफिशिएंट्स का रेशियो सेम रहता है। पहला पॉइंट है बच्चों वन ए बी, क्या है वन ए बी, दूसरा है बच्चों ए टू बी और तीसरा है बच्चों ए बी थ्री। ये आप अगले टॉपिक में पढ़ते हैं, वैसे थ्री डी के अंदर आप एक तरीका और भी लगा सकते हैं, इसमें डी आर सेम होंगे, है ना, इस लाइन के इन दो बिंदुओं से जो डायरेक्शन रेशियो होंगे वही दूसरे वाले से होंगे। बट अगर वेक्टर से करना है तो क्या करेंगे, कोएफिशिएंट्स का रेशियो सेम होगा, कोएफिशिएंट्स का रेशियो सेम होगा, कोएफिशिएंट सेम नहीं होंगे, है ना। A minus one divide by two minus A बराबर होगा two minus A, two minus A divide by B minus two, ठीक है ना। यहाँ पर आपने कितना किया था, देखो पहले ए माइनस वन पहले वाले दो पॉइंट से और दूसरे वाले दो पॉइंट से कितना आएगा आपके पास में a minus A, two minus A नहीं ए माइनस ए, ठीक है ना, ये कितना आएगा जीरो आ जाएगा। ऐसे ही दूसरे वाले के अंदर आप करेंगे, आ, दूसरे वाले में जब करेंगे तो आएगा two minus A divide by इसमें बी और उसमें टू बी माइनस टू। ऐसे ही करेंगे बच्चों, बी माइनस बी बराबर में करेंगे तो zero divide by B minus B zero और साथ में बी माइनस बी इधर थ्री माइनस बी आ जाएगा। तो क्या आ रहा है देखो, ये भी जीरो है, ठीक है, तो यहां से तो आएगा this into this A minus one into B minus two will be zero, और इसमें जब क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो आएगा two minus A into three minus B बराबर जीरो। दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं, देखते हैं क्या आंसर आ रहा है। पहले वाले, अच्छा दोनों जीरो के बराबर है तो दोनों को इक्विवेलेंट भी कर देते हैं, है ना, दोनों एक दूसरे के बराबर होंगे। पहले से आएगा देखो A B minus two A minus B minus two A minus B और प्लस टू बराबर दूसरे के बराबर होगा। दूसरा होगा six minus two B minus three A plus A B, A B से ए बी तो कट जाएगा, इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, ए बी को इधर ले आते हैं, देखो थ्री ए इधर आ जाएगा, three A minus two A will be A और टू बी इधर आके प्लस का हो जाएगा, सो ये भी हो जाएगा बी बराबर टू उधर चला जाएगा फोर। अच्छा आपसे ए प्लस बी ही पूछा है तो सीधा आंसर आ गया हमारे पास, दैट is four. Clear. चलिए इसी के साथ चलते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर। इसमें क्या करना है देखो, यू वी डब्ल्यू तीन वेक्टर, एन कैप एक इकाई सदिश, दो डॉट प्रोडक्ट जीरो, तो ये किसके बराबर होगा, आइए देखते। ये भी अभी जो हमने पहला क्वेश्चन किया था उसी टाइप का है कुछ। मान लेते हैं कि बच्चों जो हमारे पास में जो यू एन कैप वेक्टर है, ठीक है, वो है X I cap plus Y J cap plus Z K cap.
और अगर ये यूनिट वेक्टर है तो x square plus y square plus z square one होगा। लेकिन देखो बच्चों आपको क्या दे रखा है, पहले के साथ में dot product zero means x plus y zero, और दूसरे के साथ में भी dot product zero means x minus y बराबर जीरो। तो आई और जे के कोएफिशिएंट है ना दोनों में, के तो है नहीं वहां पे, तो इन दोनों को जब जोड़ोगे आप तो x कितना आ जाएगा जीरो, टू एक्स बराबर जीरो, एक्स बराबर जीरो। एक्स की वैल्यू जीरो पहली इक्वेशन पुट करेंगे तो y भी कितना आ जाएगा जीरो, और x square plus y square plus z square one, z square one था, x और y zero है, इसका मतलब बच्चों क्या होगा आपका जेड स्क्वायर जो होगा वो किसके बराबर होगा वन के। तो z की दो पॉसिबल वैल्यूज आ सकती है प्लस माइनस वन, मीन्स आपका जो एन कैप वेक्टर है बच्चों वो होगा प्लस माइनस के कैप। अब आपको क्या करना है, आपको w डॉट एन कैप निकालना है, तो आप निकाल सकते हो बच्चों आसानी से w डॉट एन कैप बराबर w के साथ में n cap का, इसमें सिर्फ k का कोएफिशिएंट, उधर थ्री है, इधर कितना है प्लस माइनस वन, सो ये आ जाएगा प्लस माइनस थ्री, और इसका मॉडुलस आपको निकालना है, so that is plus minus three. अच्छा देखिए W के ऊपर वेक्टर है, n के ऊपर यूनिट वेक्टर है, तो बड़ी n का जो मॉडुलस हमें पता है क्योंकि ये यूनिट वेक्टर है इसलिए कितना हो जाएगा वन हो जाएगा। सो प्लस माइनस थ्री का जब आप मॉड लेंगे तो आपका जो सही आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा थ्री। ठीक है, सो थर्ड क्वेश्चन का आंसर भी होगा बच्चों हमारा कितना थ्री ही होगा। क्लियर है? चलिए इसी के साथ चलते हैं आगे और बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। क्या है देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। क्वेश्चन नंबर फोर में देखो बच्चों आपको एक क्रॉस प्रोडक्ट है, उसके साथ में एक रूट लगा हुआ है, तो थीटा दे रखा है। सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए हम सबसे पहले इसको क्रॉस प्रोडक्ट को निकालते हैं। देखो क्या होगा, देखो ए क्रॉस थ्री ए, तो देखो बच्चों जब दो वेक्टर सेम होते हैं क्रॉस प्रोडक्ट करते हो तो क्या आता है, जीरो आता है, plus A cross minus B, तो एक काम करते हैं इसको ए क्रॉस माइनस बी है इसको लिख देते हैं अपन बी क्रॉस ए, ताकि माइनस साइन आपका हट जाए। क्लियर है? Plus three B cross A, चलो यहां पर भी अपने काम आसान हो गया, दोनों जगह बी क्रॉस ए आ गया। Minus three B cross B ये फिर से जीरो आ जाएगा ना, बी और बी के बीच का एंगल कितना होगा, जीरो होगा। ठीक है, डिवाइड बाई थ्री और इसका रूट कितना आएगा तीन, अच्छा थ्री इंटू थ्री ये नाइन आ जाएगा ना, nine. So nine plus one ten time B cross A. अब बी क्रॉस ए निकालते हैं, देखो कितना आएगा, बी क्रॉस ए कैलकुलेट करने की कोशिश करते हैं। बी क्रॉस ए कितना होगा बच्चों, तो बी होगा बच्चों mod B that is two into mod A, mod A कितना होगा one, mod B into mod A, और साथ में आपके पास में क्या होगा sine theta sine two pi by three, sine two pi by three, sine two pi by three आ जाएगा हमारे पास में कितना Sine two pi by three आ जाएगा root three by two, root three by two, ठीक है। और साथ में क्या आएगा, एन कैप, ठीक है, एन कैप का स्क्वायर, ठीक है ना, एन कैप का स्क्वायर। अच्छा, वेक्टर का स्क्वायर का मतलब क्या हुआ बच्चों, एन डॉट एन, और एन डॉट एन कितना होगा हमारे पास में, वन। क्यों? क्योंकि आ, ये किसको रिप्रेजेंट करेगा, मॉड एन का whole square, so that is one. तो अच्छा, इस पूरे का क्या है हमारे पास में, स्क्वायर। अभी तो इसका स्क्वायर है, फिर इसका रूट भी है, ठीक है। बहुत सारे बच्चे रूट से स्क्वायर को काट देंगे और एन कैप बच जाएगा, लेकिन नहीं बच्चों, पहले इसको कैलकुलेट कीजिए ना, टू से टू कट जाएगा। अच्छा, एक डिवाइड में इसमें थ्री भी है, ठीक है ना, जिसके ऊपर स्क्वायर नहीं है। तो देखो अब इसका स्क्वायर निकालते हैं, दस का स्क्वायर सौ, रूट थ्री का स्क्वायर थ्री, एन कैप का स्क्वायर वन होगा बच्चों, कितना होगा, वन डिवाइड बाई थ्री का रूट, सो थ्री से थ्री कट जाएगा और रूट हंड्रेड आ जाएगा, जो कितना होता है टेन, ठीक है। तो सही आंसर कितना आ जाएगा, टेन। इंटीजर टाइप का क्वेश्चन है तो प्लस माइनस के बारे में सोचना नहीं है, और वैसे भी रूट हमेशा पॉजिटिव होता है, तो सही आंसर आ जाएगा आपका टेन। चलिए इसी के साथ बात कर लेते हैं इस पेपर का लास्ट क्वेश्चन, जिसके बारे में डिस्कस करते हैं। इसमें आपको दे रखा है कि तीन वेक्टर्स कोप्लेनर है, बहुत सारे क्वेश्चन हम पहले भी कर चुके हैं। तीन वेक्टर्स अगर कोप्लेनर है तो उनसे जो डिटर्मिनेंट बनता है हमारे पास वो कितना होता है बच्चों, zero, that will be equal to zero. अब इसको आपको सिंप्लीफाई करना है तो आप इसको आसानी से सिंप्लीफाई कर सकते हो, चाहो तो इसमें प्रॉपर्टी यूज कर सकते हो, क्योंकि अभी अभी आपने मैट्रिक्स डिटर्मिनेंट पढ़ी है। तो एक काम करते हैं, इसमें एक बार प्रॉपर्टी यूज कर लेते हैं ताकि कुछ आसान हो जाए। ये हो जाएगा one minus A R two minus R one कर रहा हूं मैं, बी माइनस वन जीरो, एक बार फिर कर लेते हैं zero one minus B C minus one, ताकि कुछ टर्म्स जीरो हो जाए और अपना काम थोड़ा आसान हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखते हैं कितना आएगा ए के साथ में, B minus one C minus one, B minus one C minus one, ठीक है। दूसरी टर्म जीरो हो जाएगी, दूसरी टर्म जीरो, तीसरी टर्म आएगी बच्चों one minus A one minus B, ठीक है। फिर चौथी टर्म जीरो माइनस जीरो, पांचवी टर्म भी जीरो, और छठी टर्म हो जाएगी C minus one one minus A, minus sign के साथ C minus one into minus sign के साथ सी माइनस वन के साथ one minus A, that will be equal to zero. अब जैसा क्वेश्चन में दे रखा है one minus A one minus B one minus C, ऐसा बना लेते हैं सब जगह पे। तो लेकिन अभी one minus A one minus B ज्यादा है, चलिए कोई बात नहीं, one minus C one minus B, ये one minus A one minus B था, वन माइनस ए इसको वन माइनस सी करेंगे तो बाहर भी क्या हो जाएगा, प्लस आ जाएगा।
अब इसको डिवाइड कर देते हैं one minus A, one minus B, one minus C से, तो ये तो आ जाएगा A divide by one minus A plus ये आ जाएगा one divide by one minus C, one divide by one minus B, इसमें माइनस वन प्लस वन कर देते हैं, ठीक है। तो देखो A minus one upon one minus A, ये तो minus one plus one upon one minus A plus one upon one minus B plus one upon one minus C बराबर जीरो। वन को इधर ले आइए तो आपका आंसर आ जाएगा that is one. बहुत बार किया भी होगा आपने इस क्वेश्चन को। तो ये था आपके इस पेपर का last question. Okay, thank you very much.
Hello friends, good morning. आज हम, अ, जो टेस्ट नंबर हमारा 21 है, ग्रुप 13 और 14 पी ब्लॉक का सॉल्यूशन कर रहे हैं। तो सबसे पहले देखिए बच्चों, question number first, identify correct statement. सही कथन, borax is the white crystalline solid containing B four O five O H four two units. तो ये तो स्टेटमेंट सही है क्योंकि बोरेक्स का जनरल फॉर्मूला अपन लिखते हैं N A two B four O five फिर ओ एच फोर, ठीक है बच्चों, ये लिखते हैं अपन। फिर अपन इसमें क्या लिख देते हैं, ऐसे इसको ऐसे बंद कर दिया अपने ब्रैकेट में और फिर डॉट एट एच टू लिखते हो, एट एच टू। और वैसे अपन कई जगह क्या लिखते हैं, टेन एच टू लिखते हैं, तो टेन एच टू अपन उस फॉर्म में लिखते हैं इसको N A two B four O seven, N A two B four O seven dot ten H two O, ये लिख देते हैं, ये भी बोरेक्स है। लेकिन यदि अपन इसको स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग जाएंगे तो हमारे पास अलग-अलग आ जाएगा। तो ये हमारा सही है। Aqueous solution of borax is acidic नहीं होता बच्चों, बेसिक होता है, क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग बेस और वीक एसिड का सोल्ट होता है। इसके बाद में green cobalt gives a green colour in borax bead test. ये ग्रीन कलर नहीं आएगा, ये आएगा ब्लू कलर। बीड में कैसा आता है, ब्लू कलर आता है। और borax bead test is applicable for the D block metal cation, not applicable लिख रहा है, यानी एप्लीकेबल होता है बच्चों, तो इसमें करेक्ट स्टेटमेंट आपका फर्स्ट जाएगा। लेकिन आप बोरेक्स बीड टेस्ट के बारे में जानना चाहो तो जान सकते हो कि आपके पास है N A two B four O seven dot ten H two O. तो ये पहले आप इनिशियली इसको हीट करोगे तो वाटर मॉलिक्यूल जो है ये आपके निकल जाएंगे, ये बचेगा आपका N A two B four O seven. फिर इसको सेवन फोर्टी डिग्री पर अपन इसको हीट करते हैं, सेवन फोर्टी पे हीट करेंगे बच्चों तो ये बन जाएगा N A B O two sodium metaborate plus B two O three. ये एक ग्लोसी मास होता है, और यही हमारा बीट टेस्ट में यूज होता है, यही बीट टेस्ट देगा, ये बीट टेस्ट में यूज होता है। तो अपन क्या करते हैं, कोई भी मेटल के ऑक्साइड जो होता है ना, उसको अपन इसको हीट करते हैं इसके साथ में, जैसे आपने कोबाल्ट ऑक्साइड को हीट किया तो यहाँ पर कोबाल्ट का जो है सी ओ पी ओ टू का होल ट्वाइस, ये कोबाल्ट का मेटाबोरेट बन जाएगा ब्लू कलर का, ये ब्लू कलर का बीट होता है। तो नेक्स्ट चलते हैं बच्चों अपन अगले क्वेश्चन में। From the B two S six all the form following can be prepared except one. एक के अलावा निमित्त बी टू सिक्स बनाए जा सकते हैं। देखो बी टू एस सिक्स से आप H three B O three बना सकते हो, बोरिक एसिड बना सकते हो, बी टू एस सिक्स की रिएक्शन वाटर से करवा दीजिए आप। इसके बाद में B H two N H three का होल ट्वाइस बी एच फोर यानी अमोनिया के साथ रिएक्शन कराओगे तो इसका अनसिमेट्रिकल क्लीवेज होगा। फिर आपके पास एन ए बी एच फोर, आप बी टू सी रिएक्शन एन ए आई से करवा दीजिए, सोडियम बोरोहाइड्रेट बन जाएगा आपका। बी टू एस सिक्स की रिएक्शन आप एन ए आई से कराओगे तो N A B H four बन जाएगा। या मैं कहूँ कि बी टू रिएक्शन आप कोई भी जैसे मेटल से कराते हो, लिथियम से करा देते हो, सोडियम से करा देते हो, तो ये आपके पास एन ए बी एच फोर बन सकता है, लेकिन ये वाला नहीं बनेगा बच्चों। तो आंसर हमारा थर्ड हो जाएगा। Which of following show the bond in silicon. देखो सिलिकॉन में क्या होता है, मतलब रिपीटिंग एशन अपन अपन लिखते हैं कि are to S I O, ये जो आपके पास एक रिपीटिंग यूनिट होती है, इसमें ये रिपीटिंग यूनिट होती है हमारी बेसिक यूनिट। तो इसमें क्या होता है बच्चों, सिलिकॉन आ गया आपके पास, फिर आर ग्रुप आ गया, ऐसे आर आ गया, फिर आपके पास यहाँ ओ ग्रुप आ जाता है, ऐसे ओ आ जाता है, फिर वापस यहाँ सिलिकॉन आ जाता है, फिर आपके पास ऐसे आर आ जाता है, फिर आगे आके इस तरह से बढ़ता रहता है ये। तो हमारे पास ये जो बेसिक यूनिट होती है ये एन यूनिट होती है, रिपीटिंग यूनिट। तो सिलिकॉन ऑक्सीजन सिलिकॉन, ये third answer is correct. Hello friends, question number fourth देखें हम। Incorrect statement among the following, कौन सा कथन गलत है? GeO2 is acidic in nature, सही है। GeO और GeO2 दोनों, मतलब आपका जो मोनोऑक्साइड और डाइऑक्साइड बोथ आर एसिडिक, देखिए दोनों भी एसिडिक होते हैं, करेक्ट है ये। GeCl4 HCl selection का H2GeCl6 बना लेगा, ये भी करेक्ट है। बेस में sp3d2 hybridisation हो जाता है और आपकी डी वैकेंट होता है तो ये डी में एक्सप्लेन कर अपन एक्सपेंशन कर सकता है, तो G E C L two में पॉसिबल है। और G E C L two is more stable than G E C L four, ये गलत है। थर्ड इसमें इनकरेक्ट स्टेटमेंट है, क्योंकि इनर्ट पेयर इफेक्ट है वो हैवी मेटल्स में लगेगा। नीचे जाएंगे अपन पीबी के अंदर प्लस टू होगा, इसमें प्लस टू ज़्यादा स्टेबल होगा, सॉरी प्लस फोर ज़्यादा स्टेबल होगा। ये बोल रहा है कि प्लस टू ज़्यादा स्टेबल है, यहाँ कहेंगे प्लस टू और प्लस फोर, तो ज़्यादा स्टेबिलिटी क्या है, प्लस फोर की है। Incorrect statement among the following regarding the Al2Cl6. Al2Cl6 is a Lewis acid. बच्चों इसके पास यह अपन Al2Cl की स्ट्रक्चर बनाए के देखें ऐसे, देखिए अभी यहाँ पर इसका कोई वेकेंट ऑर्बिटल मतलब इसका ऑक्टेट कंप्लीट है, ये लेविस एसिड नहीं है। जो आठ से कम इलेक्ट्रॉन होते हैं जो लोन पेयर एक्सेप्ट करते हैं वो लेविस एसिड होते हैं, तो not a Lewis acid, incorrect statement यही है। फिर आगे और पढ़ लेते हैं अपन, Al two C the follow the octet rule, yes correct है, ये ऑक्टेट रूल को फॉलो करता है ये। इसके बाद में dis, dissimilar bond length of are present in the L two C L C, क्योंकि ये बॉन्ड लेंथ जैसे अपन ने यहाँ एक्स ले ली, ये वाई ले ली, तो ये बॉन्ड लेंथ जो है आपकी एक्स जो है वो वाई से ज़्यादा होगी, तो अलग अलग मेरा हाइब्रिडेशन हो फिर इसका एस पी थ्री हाइब्रिडेशन होगा आपके पास। तो ठीक है बच्चों, ये हमारा फर्स्ट आंसर जो है इनकरेक्ट हो गया। Reactivity of borazole is greater than that of the benzene because borazole बच्चों आपको पता है B three N three H six, B three N three H six borazole है, और बोरोजोल में आप अल्टरनेट ऐसे स्ट्रक्चर बना सकते हो। अब आप हर जगह एक एक हाइड्रोजन एटम अटैच कर दीजिए, ये बोराजोल है, तो इसको इनऑर्गेनिक बेंजीन बोलते हैं। अब इसमें देखो नाइट्रोजन और बोरोन जो आ गए आपके पास, तो ये पोलर बॉन्ड होता है, borazole is a polar compound, इसलिए ये ज़्यादा रिएक्टिव होगा, नॉन पोलर नहीं होगा। और borazole is electron deficient नहीं, localise electron in it, reason ये नहीं, इसका second is correct. Inorganic graphite बच्चों बी एन होता है, इसका स्ट्रक्चर जो है लेयर्ड स्ट्रक्चर होता है, hexagonal layered structure, hexagonal layered structure होता है इसका। तो ये आपका फर्स्ट आंसर is correct.
Aluminium become passive in the nitric acid because it is form a protective layer oxide. Aluminium क्या करता है, ऑक्साइड की रक्षण परत बना लेता है, इसलिए एल्यूमिनियम नाइट्रिक एसिड से अफेक्ट नहीं होता है। The incorrect statement regarding the following reaction is B F three plus L I L S phosphor, बच्चों यहाँ पर बन जाएगा बी टू एस सिक्स, डाइबोरेन बन जाएगा। अब यहाँ पर इसमें जो कंपाउंड बन रहा है इसके बारे में बात करें पर 12 electron are involve in bonding. तो देखो बी टू एस सिक्स जो है ना, इसके रिगार्डिंग बात हो रही है, तो हमारे पास है 12 इलेक्ट्रॉन। देखिए बच्चों दो इलेक्ट्रॉन यहाँ, दो चार यहाँ पर हो गए, पाँच और छः, और इधर भी छः, तो 12 इलेक्ट्रॉन इन्वॉल्व है इसमें। इसके बाद में four two C two electron bond, ये जैसे two C two electron bond है यहाँ पर, यहाँ पर भी टू सी टू इलेक्ट्रॉन है, तो ये चार बॉन्ड हो गए, सही है। Two three C two electron bond, ये three centre two electron bond आपके पास, ये है थ्री सेंटर टू इलेक्ट्रॉन, और ये वाला है two centre two electron bond. X does not react ammonia, तो ये इनकरेक्ट हो गया बच्चों। क्वेश्चन नंबर 10 बच्चों, name the type of the structure of silicate of which one oxygen atom of S I four is a shared. देखो वन ऑक्सीजन एटम शेयरिंग में आता है पायरोसिलिकेट। भाई जैसे आपके पास में सिलिकॉन आ गया, ये ऑक्सीजन है, ये ऑक्सीजन है, फिर ये एक सिलिकॉन आ गया, ये ऑक्सीजन, ये ऑक्सीजन, ये ऑक्सीजन, इस तरह से आपके पास ये शेयर्ड एटम आ गया, यहाँ नेगेटिव चार्ज आ गया आपके पास, यहाँ नेगेटिव आ जाता है बच्चों, वन ऑक्सीजन एटम शेयर्ड आता था पायरोसिलिकेट के अंदर। Number of oxygen atom are shared in the cyclic silicate. तो सबसे पहले देखो साइक्लिक सिलिकेट जो है ना, इसका जनरल फॉर्मूला लिख देंगे, S I O three N two की पावर एन माइनस वन। अब यहाँ पर एन की वैल्यू जो साइक्लिक सिलिकेट में वो बच्चों 3 से स्टार्ट होती है, तो अब अपन इसके स्ट्रक्चर बना लेंगे ऐसे साइक्लिक सिलिकेट में, जैसे ट्राइमर के फॉर्म में।
अब यहाँ पर आप एक यूनिट के अकॉर्डिंग देख लीजिए, हर एक यूनिट में जैसे दो ऑक्सीजन एटम इसके जो आ रहे हैं शेयरिंग में आ रहे हैं, ऐसे आप इसको देख लीजिए। तो यहाँ नंबर ऑफ शेयर्ड एटम पूछें तो ये हो जाएंगे आपके zero two, zero two is the correct answer. A amphoteric oxide among the following is, देखिए एस एन ओ टू जो एम्फोटेरिक होता है बच्चों, ये सी ओ न्यूट्रल हो गया आपका, ये बेसिक ऑक्साइड हो गया, ये एसिडिक हो गया, तो एस एन ओ टू आपके पास कैसा होगा, एम्फोटेरिक नेचर का। एम्फोटेरिक का मतलब अपने को एसिड से और बेस से दोनों से रिएक्ट कर पाएगा ये। Their oxide can not be involve in P pi D pi bonding, their oxide can not be involve in P pi D pi bonding. तो देखिए बच्चों कार्बन के अंदर क्या होगा, only P pi P pi होगा, बाकी में फॉस्फोरस, क्लोरीन, सल्फर में पी पाई डी पाई आ जाएगा आपका। Identify the compound Z in the following reaction, Z पूछा है तो जेड देखिए हाई टेम्परेचर के ऊपर जाएंगे अपन तो बी टू ओ थ्री बन जाएगा आपका। पहले आपका मेटाबोरिक एसिड बनेगा और फिर अपन फर्दर हीट करेंगे तो बी टू ओ थ्री ऑक्साइड बन जाएगा। In which silicate the all the four corner oxygen atom are shared with the other tetrahedral units. कौन सा सिलिकेट है, सभी चारों कोने ऑक्सीजन परमाणु चतुष्क इकाइयों से साजित होते हैं। तो ये थ्री डी सिलिकेट होता है बच्चों, जैसे ये सिलिकॉन है आपके पास, अब ये ऑक्सीजन भी आपका क्या शेयरिंग में चला गया, ये भी शेयरिंग में चला गया, ये भी शेयरिंग में चला गया, ऐसे ये सारे एटम शेयरिंग में चले गए तो वो थ्री डी सिलिकेट हो गया। ऑर्थो में आपके पास एक भी एटम शेयर्ड नहीं होता, ठीक है। पायरोसिलिकेट में आपके पास वन ऑक्सीजन एटम शेयरिंग में आता है, चेन में आपके पास दो एटम भी आ सकते हैं और ढाई भी आ सकते हैं, बट सिंगल चेन भी होता है, डबल चेन भी होता है आपके पास। Which is correct following, formation graphite का स्टैंडर्ड हीट ऑफ फॉर्मेशन जीरो होता है, सही है, और डायमंड का इतना होता है वन पॉइंट नाइन जीरो, और, अ, फुलरिन का आपका इतना होता है, ये बिल्कुल एनसीईआरटी में दे रखा है पी ब्लॉक में, इसलिए ऑल आर करेक्ट। तो ये तो याद रखने वाला सा क्वेश्चन है। CO is not produce in the following reactions. देखिए फॉर्मिक एसिड यहाँ सीओ बनेगा आपके पास, और वाटर ये डिहाइड्रेटिंग एजेंट है, ये लिमिटेड आपने ले लिया तो यहाँ भी कार्बन मोनोऑक्साइड बनेगा। फिर यहाँ पर आपके पास CO plus H two ये भी बनेगा। इसमें बच्चों सी ए सी एल टू बनेगा और प्लस सी ओ टू बनेगी, यहाँ सी ओ टू बनेगी, तो इसमें सी ओ टू मतलब बन रही है, यहाँ पर आपका कार्बन मोनोऑक्साइड प्रोड्यूस नहीं होगा। Which oxide not correct according their nature? B two O three बच्चों एसिडिक होता है, ये सही है। एम्फोटेरिक है, ये amphoteric order L two three, I N two basic है, और ये बे-, ये एसिडिक नहीं है, बेसिक होता है। तो आंसर हमारा fourth is correct. Hybridization of boron in B F three and B H four respectively. तो बच्चों इसमें आपका एस पी थ्री हो गया, सॉरी एस पी टू हो गया और इसमें एस पी थ्री हो गया, तो एस पी टू और S P three, third answer is correct. Which reaction is incorrect, गलत रिएक्शन पूछ रहा है। B C L three reaction करेगी तो बोरिक एसिड बन जाएगा, ठीक है। C C L four water, इसका वैकेंट ऑर्बिटल नहीं है इसके पास, इसलिए इसका हाइड्रोलाइसिस ही नहीं होगा। और यहाँ S I C L four H two करेंगे reaction, S I O H four भी बन सकता है या फिर एस आई ओ टू भी बन सकता है आपका, और एच सी एल भी रिलीज हो सकता है, तो ये भी आपका करेक्ट है। बी टू से एच टू सी के लिए नो रिएक्शन लिखा है तो यहाँ तो रिएक्शन होगी। इसके साथ में आपका H three B O three boric acid और प्लस हाइड्रोजन गैस बनती है, तो यहाँ लिखा नो रिएक्शन, रिएक्शन तो होगी। और ये भी बन सकता है, और फर्दर अपन हीटिंग दे दें तो बी टू ओ थ्री भी बन सकता है आपका। तो हमारा आंसर फोर्थ, बच्चों इनकरेक्ट लग रहा है क्योंकि रिएक्शन तो होगी। Aluminium gallium the almost same covalent radii because of, तो आपको पता है गैलियम के अंदर बच्चों डी ऑर्बिटल आते हैं, डी इलेक्ट्रॉन आ जाते हैं, डी इलेक्ट्रॉन की वेरी पुअर शील्डिंग होती है, वेरी पुअर शील्डिंग इफेक्ट, उसमें जेड इफेक्टिव बढ़ जाएगा आपका। तो very poor shielding power of D electron of gallium atom, third answer is correct. देखिए ग्रेटर शील्डिंग लिख रहा है, ये poor shielding of S electron ये गलत हो गया, ये एस इलेक्ट्रॉन गलत हो गया, और यहाँ ग्रेटर शील्डिंग लिख रहा है तो ये वर्ड गलत हो गया आपका, तो आपका थर्ड आंसर is correct. हाँ जी बच्चों, क्वेश्चन नंबर 22, amphibole silicate structure has X number of corner shared per tetrahedron, the value of X is. तो देखिए इसमें क्या करना है, पहले जनरल फॉर्मूला देखें। जनरल फॉर्मूला देखिए बच्चों, amphibole silicate known as double chain, double chain silicate, double chain silicate है। इसका जनरल फॉर्मूला होता है S I four O eleven N six N negative, ये एक जनरल फॉर्मूला होता है। अब आप इसमें पर टेट्राहेड्रल यूनिट के अकॉर्डिंग पूछ रहा है कि कितने एटम जो है शेयरिंग में जाते हैं, ठीक है। तब आप इसका स्ट्रक्चर देखोगे, देखिए अभी आपके पास आता है डबल चेन, जैसे अपन सिंगल चेन में कितने एटम शेयरिंग में जाते हैं, दो एटम जाते हैं। तो इस तरह से आप जब स्ट्रक्चर बनाते हो ऐसे, अब आप ये देख सकते हो कि जैसे ये आपके पास सिंगल ऐसे आ जाता है। अब इसमें आपके पास हर एक यूनिट में देख रहे हो कि दो एटम आपके पास शेयरिंग में जा रहे हैं, और जब आप डबल चेन कर दोगे तो बच्चों दो भी आएगा, दो शेयरिंग में है और एक में तीन आ रहा है, दोनों का एवरेज लेंगे 2.5। जैसे सिंगल चेन में कितने एटम शेयरिंग में जाते हैं, दो जाते हैं, डबल चेन में दो भी, एक यूनिट में दो भी जाएँगे, एक में तीन भी जाएँगे आपके पास, तो दोनों का एवरेज ले लेंगे अपन। तो ये आपका second answer is correct. The correct order for stability of oxidation state for given cation is, देखिए पीबी में आपका प्लस टू ज़्यादा स्टेबल है due to inert pair effect, inert pair effect, inert pair effect के कारण आपका लेड का लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट हायर से ज़्यादा स्टेबल है बच्चों, ये गलत हो गया आपका। ये आपके पास में नीचे की तरफ जाओगे तो प्लस टू की स्टेबिलिटी बढ़ेगी, और फिर यहाँ पर लेड के अंदर बात करें तो प्लस टू की स्टेबिलिटी ज़्यादा स्टेबल है, तो ये भी आपका रॉन्ग आ रहा है एस एन प्लस फोर और पी बी प्लस फोर में, क्योंकि ऊपर वालों का प्लस फोर की टेंडेंसी ज़्यादा होती है। तो first answer is correct. The incorrect statement among the following regarding the borax. It is useful primary standard titration against the acids. सही है बच्चों, एसिड्स क्योंकि इसमें ये बफर बनता है और एक बेसिक सॉल्यूशन होता है जो एसिड के अगेंस्ट टाइट्रेशन में काम में लेते हैं इसको। देखिए इसका उपयोग अम्ल के विरुद्ध अनुमापन के लिए प्राथमिक, अ, अनुमापक के प्राथमिक मानक के तौर पे किया जाता है। One molecule of the borax contain four B O B bond, ये गलत है, इसमें फाइव, ये फोर नहीं आएँगे बच्चों, फाइव आएँगे। और aqueous solution of borax use as a buffer, ये भी सही है। Made up of the two triangular borax और, अ, टू टेट्राहेड्रल यूनिट्स, ये भी करेक्ट है। जब आप इसका स्ट्रक्चर बनाते हो तो इसका ऐसे स्ट्रक्चर बनता है, दो यूनिट आपके पास आ जाती है टेट्राहेड्रल, देखिए मैं दोबारा से बना देता हूँ इस तरह से। देखिए अब आप, वैसे तो इसमें OH ग्रुप होते हैं, जैसे एक OH ग्रुप आपका यहाँ हो गया, ये OH ग्रुप होते हैं। तो ये BOB bond आपका एक, इधर BOB bond दो, और ये आपका तीन, और ये चार, और ये आपका पाँच, तो फाइव BOB bond हो गए बच्चों। फिर अपन इसके ऊपर ऐसा तो चार बॉन्ड, चार जो स्ट्रक्चर बनाएगा उसके अंदर अपन इस तरह से ले लेंगे। क्वेश्चन नंबर पच्चीस फाइव देखें बच्चों, एल्यूमिनियम जो है HCl के साथ रिएक्शन कर रहा है और Na के साथ रिएक्शन कर रहा है। देखिए aluminium is a amphoteric metal, aluminium होता है एम्फोटेरिक, एम्फोटेरिक नेचर का होता है, जो एसिड से भी रिएक्शन करेगा तो देखिए बच्चों ये यहाँ बना लेगा AlCl3 और हाइड्रोजन गैस निकलेगी, तो गैस P जो है वो हाइड्रोजन गैस है आपकी। फिर सोडियम L Na उसके साथ रिएक्शन करके क्या बनाएगा, sodium meta aluminate NaAlO2 और प्लस हाइड्रोजन गैस। तो देखिए बच्चों दोनों ही जगह हाइड्रोजन गैस रिलीज होगी। तो ये पूछ रहा था incorrect statement regarding above reaction. Aluminium show amphoteric character सही है, gas P and Q are different, ये इनकरेक्ट हो गया है। Both X and R water soluble, सही है, दोनों वाटर सोल्यूबल है एक्स और Y. Gas Q is the inflammable, hydrogen जो होती है ना बच्चों ज्वलनशील गैस होती है, इनफ्लेमेबल गैस होती है। तो आपका जो गलत कथन पूछ रहा है तो आपका आंसर जाएगा सेकंड। तो नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं।
The element among the following does not show the inert pair effect. देखिए inert pair effect mainly observe, uh, carbon family, nitrogen family और बोरोन फैमिली, और स्पेशली इफेक्ट आता है आपका डोप, uh, मतलब, uh, नीचे से टॉप टू बॉटम जाते हैं, बॉटम एलिमेंट पे सबसे ज़्यादा इफेक्ट आता है बच्चों। तो देखिए यहाँ पर पीबी जो है वो कार्बन फैमिली में सबसे नीचे आ जाएगा, ये कार्बन फैमिली से बिलोंग कर गया, ये बिस्मिथ आ गया, ये नाइट्रोजन फैमिली से आ गया, थैलियम बोरोन फैमिली से आ गया, और सबसे बॉटम एलिमेंट से जो इनर्ट पेयर इफेक्ट शो कर रहे हैं, तो aluminium does not show the inert pair effect. Inert pair effect मतलब inertness of valence S electron. तो हमारा first answer is correct. Question number 27, which allotrope of the carbon does not contain the dangling bond? कौन सा एलोट्रोप है कार्बन का जिसमें डेंगलिंग बॉन्ड नहीं है? तो हमारे पास देखो डेंगलिंग बॉन्ड जो है बच्चों फुलरिन में नहीं होता है, क्योंकि देखिए ये ग्रेफाइट और डायमंड जो है, देखो ए, मैं ये कहूँ कि इनकी जो सरफेस होती है ना, जो फ्री होती है, किसकी, ग्रेफाइट और डायमंड की, जो इम्प्योरिटी क्या है इनके साथ जुड़ के नए बॉन्ड बना सकती है, तो इसको हम डेंगलिंग बॉन्ड कहते हैं। लेकिन fullerene has a smooth structure, smooth structure without having the dangling bond, बिना किसी डेंगलिंग बॉन्ड के स्मूथ स्ट्रक्चर रखती है बकमिनिस्टर फुलरिन और, अ, soccer ball like structure Buckminster fullerene भी कहते हैं इसको। तो हमारा आंसर जो है वो थर्ड is correct. Next लेते हैं बच्चों अगला क्वेश्चन। बच्चों question number 28, which element has minimum boiling point? तो देखिए ये एक डेटाबेस क्वेश्चन है एनसीईआरटी का, तो आप थैलियम जो होता है उसका सबसे कम बॉइलिंग पॉइंट होगा, याद रखना पड़ेगा। बोरोन का सबसे ज्यादा होता है, बोरोन का मेल्टिंग पॉइंट भी ज्यादा होता है और मेल्टिंग पॉइंट भी सबसे ज्यादा होता है बोरोन का, क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर होती है इसकी। तो नेक्स्ट लेते हैं अपन, fullerene C sixty does not contain any type of, which type of rings? देखिए बीस सिक्स मेंबर रिंग होती है, फाइव ट्वेल्व फाइव मेंबर रिंग होती है, कंटेन आएगा बच्चों इसमें, बोथ 1 एंड 2, 8 6 मेंबर, ये गलत हो गया, fourth is correct. Which is incorrect order? The stability of plus two oxidation state sequence increasing order सही है, प्लस टू का बढ़ता जाएगा, नीचे की तरफ जाएंगे तो इनर्ट पेयर इफेक्ट का लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट की स्टेबिलिटी बढ़ेगी। और E N order carbon silicon, ये बच्चों गलत हो गया, ये इनकरेक्ट है, क्योंकि देखिए यहाँ पर पीबी की 1.9 होती है ई एन, ये 1.8 होती है, तो ये ऑर्डर यहाँ पर आपको पता चलेगा गलत है। और आयनिक रेडियस का इंक्रीजिंग ऑर्डर ठीक है, तो हमारा सेकंड आंसर जो है इनकरेक्ट आ गया। Which tri halide is unstable, तो T L I three unstable हो गया due to inert pair effect, inert pair effect. देखिए ये टी एल आई थ्री जो है टूट करके टी एल आई में चला जाएगा और प्लस आयोडीन निकल जाएगी, प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट आ जाएगी आपकी। और वैसे यदि अपन इसको भी ब्रेक करते हैं तो T L plus one I three minus इस फॉर्म में जाएगा ये, लेकिन ये अनस्टेबल बताएंगे अपन, एग्जिस्ट जरूर करता है लेकिन ये अनस्टेबल होता है, इनर्ट पेयर इफेक्ट के कारण लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट में जाएगा। और फिर अपन यहाँ पर ये भी देख सकते हैं कि, अ, प्लस थ्री के अंदर आयोडाइड जो होता है वो देखिए प्लस टी एल प्लस, जैसे मान लो आपके पास आ गया प्लस थ्री आपने ले लिया यहाँ पर, लेकिन प्लस थ्री इसकी एग्जिस्ट नहीं करती, प्लस वन ज़्यादा स्टेबल होती है इसकी, टी एल प्लस वन जो है वो मोर स्टेबल होती है इनर्ट पेयर इफेक्ट के कारण। X and Y are bond length which is correct. देखिए बच्चों ये बॉन्ड लेंथ आपकी ज़्यादा होगी, एक्स ग्रेटर देन वाई होगी, ये 134 होती है पिकोमीटर में, ये 119 पिकोमीटर होती है, एनसीईआरटी बिल्कुल डेटा दे रखा है। और ये 120 आपका 1 और ये 97 होता है। तो बॉन्ड एंगल आप देखो थीटा 2 और X one, X greater than Y, second answer is correct. In which of following element show the catenation? Carbon, silicon, tin, uh, all show the catenation except Pb, lead. Bond energy के बेस पर बोल सकते हैं, कैटेनेशन जो है वो बॉन्ड एनर्जी के बेस पर अपन एक्सप्लेन कर सकते हैं, directly proportional to single bond energy बोल दो, सिंगल बॉन्ड एनर्जी, या अपन सीधा ऐसे भी बोल सकते हैं कि बॉन्ड एनर्जी जो है जिसकी ज़्यादा होगी उसका कैटेनेशन पावर हाई होगा, तो all of this correct. Which incorrect statement about the carbon monoxide is a colourless odourless gas, ठीक है। हाईली वाटर सोल्यूबल, ये गलत है बच्चों, ये हाईली सोल्यूबल नहीं होती है। ये पावरफुल रिड्यूसिंग एजेंट, ये भी करेक्ट है, न्यूट्रल ऑक्साइड है, तो सेकंड is incorrect हो गया आपका। What is the distance between the two layers in graphite, ये आपको याद रखनी, 340 पिकोमीटर लेंथ होती है दो परतों के बीच की दूरी।
Silica is attacked by the H F और एन ए ओ एच, ये दोनों से रिएक्शन करेगी, एच एफ के साथ भी रिएक्शन करती है और एन ए ओ एच के साथ भी रिएक्शन करती है। देखिए यहाँ एस आई ओ टू आपका ये सिलिका होता है और ये एच एफ से रिएक्शन करता है बच्चों। ये आपके पास है, यहाँ बन जाएगा एस आई एफ फोर और प्लस एच टू ओ, ये टू एच टू निकल जाएगा बाहर। ऐसे आपके पास एन ए ओ एच जो होता है उसके साथ भी एस आई ओ टू की रिएक्शन करा सकते हैं, ये बनेगा N A two S I O three, sodium silicate, sodium silicate बन जाएगा। तो दोनों रिएक्शन हो जाएगी। और फर्दर आप चाहो तो इसकी फिर वापस एच एफ से फिर रिएक्शन करा सकते हो, H two S I F six भी बना सकते हो। Identify correct statement about the hybridization of silicon the following. Silicon में एस पी थ्री होता है, ये गलत हो गया। सिलिका में एस पी थ्री, ये ठीक है आपका। सिलिकॉन कार्बाइड में ये गलत हो गया, एस पी थ्री होता है यहाँ। सिलिकेट में ये भी गलत हो गया, एस पी थ्री होता है। तो हमारा सेकंड आंसर जो है करेक्ट हो गया। When formic acid is treated with the concentrated for the gas evolved, तो कार्बन मोनोऑक्साइड गैस जो होती है बच्चों ये इवॉल्व होगी, फॉर्मिक एसिड, फॉर्मिक एसिड होता है H C double O H, और यहाँ आप कंसनट्रेटेड एच टू सो फोर रखोगे तो कार्बन मोनोऑक्साइड निकलेगी यहाँ पर और वाटर एब्जॉर्ब हो जाएगा, डिहाइड्रेटिंग एजेंट हो गया आपका। Iodine oxidise sodium borohydride to give, देखो आयोडीन है, सोडियम बोरोहाइड्रेट है N A B H four और प्लस आयोडीन से रिएक्शन करवाते हैं अपन, तो बी टू एस सिक्स का प्रिपरेशन होता है, बी टू एस सिक्स बन जाएगा आपका। अब ये इसमें ये पूछ रहा है बच्चों, जैसे हमारे पास एन ए आई भी बनेगा और हाइड्रोजन गैस भी निकलती है यहाँ पर, लेकिन यहाँ पर देखिए आयोडीन जो है ना, देखिए ये आयोडीन का जीरो है, जीरो से ये चला गया माइनस वन में, तो iodine oxidise sodium borohydride to give, sodium borohydride जो है इसको बी टू एस सिक्स के अंदर ऑक्सीडाइज कर देगा। देखिए खुद का ऑक्सीडेशन, खुद का क्या हो गया आपके पास माइनस वन में जा रहा है तो इसका ऑक्सीडेशन हो रहा है, तो इसका मतलब ये ऑक्सीडाइज कर रहा है।
The chain length of silicone polymer can be controlled by the adding, तो C H three whole three S I C L C को अपन ऐड कर सकते हैं। जैसे हमारे पास ये होता है आर आर, ये आपकी सिलिकेट की बेसिक यूनिट होती है, तो हम इसको आगे ब्लॉक कर सकते हैं सिलिकॉन आगे जोड़ के आर आर और आर से, ये रोक हम कंट्रोल कर सकते हैं इसको। तो ये हमारे पास जो तीन यूनिट चाहिए हमको वो इसी में आ रही है बच्चों। What is the X in the following reaction A L N H H two O X, तो ये बच्चों देखिए यहाँ पर बन जाएगा आपका N A A L O H four, तो इसमें प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में आपके पास ये सेकंड आंसर is correct, जिसको अपन सोडियम मेटा एल्यूमिनेट में कन्वर्ट कर सकते हैं N A L O two. Percentage P character of hybridization orbital of carbon in the graphite and diamond is, graphite में आपका एस पी टू हाइब्रिडेशन हो गया, डायमंड में एस पी थ्री हो गया। तो इसमें आपके पास पूछा है आपको पी करेक्टर पूछ रहा है, तो पी सिक्सटी सेवन आ जाएगा और एस करेक्टर आपका थर्टी थ्री परसेंट और यहाँ एस करेक्टर आपके ट्वेंटी फाइव और पी आप सेवेंटी फाइव, तो third answer is correct. Which of following is a correct state of the S I O two? तो एस आई ओ टू बच्चों क्या होता है, टेट्राहेड्रल होता है और एसिडिक ऑक्साइड होता है। फोर्थ है मतलब करेक्ट हो जाएगा आपका। CO2 is a gas but SiO2 is a solid because CO2 is a composed of discrete covalent CO2 molecules where the silica is a continuous tetrahedral structure. ठीक बात है, देखिए और कोई लॉजिक नहीं बन रहा, फर्स्ट आपका करेक्ट है। CO2 the molecule are lighter than SiO2 molecules, नहीं, CO2 the more acidic than SiO2 and, uh, melting point of silica is very high. नहीं, हमारे को क्या है कि CO2 gas क्यों है और SiO2 जो है सॉलिड क्यों है, उसका लॉजिक पूछ रहे थे। ये इसमें एक dis-, discrete tetrahedral unit आपकी बन जाएगी, तो first answer is correct. Last question आइए बच्चों फोर्टी फाइव में, which of following correct Lewis acidic strength order of the trihalide of boron. देखिए यहाँ पर बोरॉन के जो ट्राई हैलाइड होते हैं ना, ये लुईस एसिड की तरह बिहेव करते हैं क्योंकि इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होते हैं ये। और बी, बी एफ थ्री में बच्चों बैक बॉन्डिंग आ जाती है, तो यहाँ इसमें बैक बॉन्डिंग आ जाती है, इसमें बैक बॉन्डिंग सबसे कम आ रही है, तो थर्ड आंसर हमारा करेक्ट आ जाता है। हम ये कह सकते हैं कि लुईस एसिडिक स्ट्रेंथ जो होती है inversely proportional to back bonding, तो बैक बॉन्डिंग सबसे, ए, जो कम आएगी वो B F three, B I three में आएगी, तो लुईस एसिडिक स्ट्रेंथ जो आएगी वो सबसे ज़्यादा बी आई थ्री में आएगी। तो अब हम अगले क्वेश्चन, अगले सेक्शन में जाते हैं इंटीजर वाले में। How many three centre two electron bond in B two six molecule. तो देखिए बच्चों इसमें अपन ने अभी स्ट्रक्चर बनाई थी डाइबोरेन का स्ट्रक्चर, ये हमारे पास three centred two electron bond है, three centred two electron bond, तो कितने हो जाएंगे ये दो, तो आंसर हमारा हो जाएगा दो आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं बच्चों। How many maximum atom in the one plane are in A L two C L six. देखिए एल्यूमिनियम का भी स्ट्रक्चर हमने बनाया भी था, अभी वापस फिर बना लीजिए। ये जो आपके प्लेन में होते हैं और इधर वाले ये भी आपके प्लेन में होते हैं, तो मैक्सिमम बच्चों कितने आ जाएंगे, सिक्स आ जाएंगे, जीरो सिक्स, सिक्स एटम एक ही प्लेन में। How many dichloro substituted product are from the inorganic benzene. देखिए इनऑर्गेनिक बेंजीन में हमारे पास ये बी एन आ गया, फिर बी आ गया आपके पास, फिर एन आ गया। तो इसमें अपने बच्चों देखो, एक तो हमारे पास ये प्रोडक्ट हो सकता है, दो हाइड्रोजन रिप्लेस करके और हम बना लेंगे डाइक्लोरो सब्स्टिट्यूट। जैसे बेंजीन में हमारे पास ऑर्थो मेटा पैरा तीन बनते हैं, लेकिन इसमें चार बन जाएंगे। देखो बोरोन नाइट्रोजन आ जाएगा एक, फिर बोरोन बोरोन आ जाएगा हमारे पास, फिर नाइट्रोजन नाइट्रोजन आ जाएगा, फिर बोरोन और बोरोन हमारे पास आ रहा है, अब बोरोन नाइट्रोजन वन टू पर आ रहा है और बोरोन नाइट्रोजन वन फोर पर भी आ रहा है। तो बोरोन नाइट्रोजन के दो हो जाएंगे, अब दो आपके नाइट्रोजन नाइट्रोजन और बोरोन बोरोन के, तो टोटल आपके पास आ जाएंगे zero four. Dichloro substitute product चार आ जाएंगे। How many are correct? C the highly poisonous, सही है बच्चों। ई एन ऑर्डर आपका ये गलत हो गया है, और आयनिक रेडियस का ऑर्डर आपका ये करेक्ट है। Carbon silicon are affected by water, affected by water मतलब अनअफेक्टेड होते हैं, ये भी गलत हो गया। तो आंसर हमारा जीरो टू, सेकंड मतलब दो आंसर आ जाएगा इसका, इसका आंसर हो जाएगा दो। नेक्स्ट चलते हैं। How many element show the catenation. देखिए कार्बन शो करेगा, सिलिकॉन करेगा, टिन करेगा, पीबी नहीं करेगा, तो आंसर आएगा जीरो थ्री। मेटल होता है ये, और बॉन्ड एनर्जी कंसीडर नहीं है इसकी।
How many reaction will produce the carbon monoxide gas? तो देखो बच्चों, कार्बन इस वाली गैस में प्रोड्यूस हो रहा है आपके पास, ये हो रहा है आपके पास, इधर आपके पास हो रहा है produce C O plus H two, और इधर सी ए सी ओ थ्री में यहाँ सी ओ टू प्रोड्यूस होगा, इसका मतलब इसमें प्रोड्यूस नहीं होगा। फिर इसमें देखो ऑक्सैलिक एसिड में यहाँ सी ओ भी होगा और सी ओ टू भी होगा, तो कार्बन मोनोऑक्साइड तो प्रोड्यूस हो गया। यहाँ कार्बन मोनोऑक्साइड प्रोड्यूस होगा आपके पास सिक्स मॉलिक्यूल, तो इसका मतलब आपके पास कितनी रिएक्शन हो गई, वन टू थ्री फोर और फाइव, तो आंसर आ गया जीरो फाइव। पांच रिएक्शन हो गई जिनमें कार्बन मोनोऑक्साइड प्रोड्यूस हो रहा है। Atomic number of the element boron family which form the amphoteric oxide the element liquid state at thirty degree temperature. तो बच्चों ये गैलियम होता है हमारा, गैलियम जो है थर्टी वन नंबर का एटॉमिक नंबर, इसका एटॉमिक नंबर पूछ रहा है गैलियम का। गैलियम क्या होता है लिक्विड स्टेट में थर्टी डिग्री टेम्परेचर के ऊपर। एनसीईआरटी का क्वेश्चन है बच्चों यहाँ पर। Number of the d orbital which are used in the hybridization for the product of silicon which form when glass is dissolved in HF। तो यहाँ बनेगा आपका H two S I F six. तो बच्चों यहाँ आपके पास हाइब्रिडाइजेशन आ जाता है S P three D two. तो डी कितने ऑर्बिटल आ गए, दो, जो कांच में जो जीरो दो आ जाएगा, दो डी ऑर्बिटल यूज हो जाएंगे। How many order are correct according the hybridization. देखिए सिलिकॉन का हाइब्रिडाइजेशन आपका एस पी थ्री सही है, डायमंड का S P two, S P three ये भी सही आ रहा है, ग्रेफाइट का एस पी थ्री ये गलत हो गया, सिलिकॉन कार्बाइड का एस पी थ्री ठीक है। तो तीन आंसर आपके करेक्ट है, बिल्कुल ये पहले भी हमारे डिस्कस कर चुके हैं। Among the following compound how many can form dimer, कितने डाइमर बना सकते हैं। देखिए ये बी एफ थ्री ये बैक बॉन्डिंग से ये नहीं बनाएगा, बी सी एल थ्री में साइज इंपॉर्टेंट वाला फैक्टर हो जाएगा क्योंकि बोरोन के अराउंड जो है बड़े एटम नहीं आ सकते हैं। ए एल एफ थ्री आयनिक हो गया, ये आयनिक कंपाउंड हो गया, बी एफ टू ये भी आयनिक हो गया, तो हमारे पास ए एल एफ ये बना लेगा, बी एच ये बना लेगा, एन ओ टू बना लेगा, तो ये हमारे पास आ जाएगा जीरो थ्री, ये तीनों डाइमर बना लेंगे बच्चों। A L two C L six होता है, बी टू एस सिक्स होता है और N two O four dimer होता है। Number of oxygen atom are shared in the pyrosilicate. Pyrosilicate में बच्चों वन ऑक्सीजन एटम शेयर्ड होता है, स्ट्रक्चर भी पढ़ी थी हमने। Among the compound how many compounds follow the octet rule in dimerization. देखो B E C L two क्या फॉलो कर पाएगा, B E C L two में डाइमर बनाइए।
B E C L two में बच्चों इस तरह का स्ट्रक्चर बन जाएगा। अब लेकिन फिर भी इसके पास सिक्स इलेक्ट्रॉन हो रहे हैं, तो ये डाइमराइजेशन में ऑक्टेट रूल फॉलो नहीं करेगा, सिक्स इलेक्ट्रॉन आएंगे, ये फॉलो नहीं करेगा। C A C L three ये फॉलो कर लेगा, A L C L three ये भी फॉलो कर लेगा, तो यहाँ जीरो टू आंसर आ जाएगा। और बी एच ये डाइबोरेन भी नहीं करेगा, इसमें भी सिक्स इलेक्ट्रॉन ही रह जाएंगे, यहाँ भी सिक्स इलेक्ट्रॉन रहेंगे। Basicity of boric acid H three B O three, तो बच्चों इसमें बेसिसिटी वन हो गई, जीरो वन आंसर आ जाएगा। और वो भी लोन पेयर को एक्सेप्ट करने से आएगा, ठीक है ना, भी हाइड्रोजन प्रोटॉन देने से नहीं आएगा। Number of C C edges in C sixty fullerene are, देखिए सी सिक्सटी फुलरिन अपन एजेज निकालते हैं, नंबर ऑफ एजेज ये निकालने का तरीका बता रहे हैं बच्चों, three by two into N of C N, ठीक है ना। अब हमारे पास फुलरिन कैसा है अब ये देख लेंगे, थ्री बाई टू और सी सिक्सटी फुलरिन है तो यहाँ सिक्सटी पुट कर देंगे तो नाइन्टी आ जाएगा answer, ninety is correct. Which of following species how many show the tetrahedral shape, मतलब S P three hybridization, S P three hybridization देखना है। तो देखिए बच्चों अमोनियम हो गया, एस आई फोर हो गया, सी एच फोर हो गया, सल्फेट हो गया, फॉस्फेट हो गया, तो हमारे पास आंसर आ गया जीरो फाइव। बाकी इसमें एस पी थ्री डी हो गया, इसमें एस पी टू हो गया, इसमें एस पी टू हो गया हाइब्रिडेशन। तो ये हमारा पेपर था बच्चों, काफ़ी इजी पेपर भी बनाया मैंने, एनसीईआरटी बेस बनाया, आपने अच्छा स्कोर किया होगा, होप करता हूँ आप और भी अच्छा करें और अच्छा करते रहे। ओके बच्चों, thank you, जय जय CLC.